Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और हिस्ट्री की अपनी इस सीरीज में आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे यूरोप में किस तरह राइज हुआ नए नेशंस का। So rise of the nations state आज हमें पढ़ना है, ठीक है। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure you watch all those sessions. StudyIQ के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से वहां पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी। इस वीडियो के नीचे जो पिन्ड कमेंट है वहां पर भी लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। पिछले सेशंस को एक्सेस कीजिए उस प्लेलिस्ट में। वर्ल्ड हिस्ट्री के आप पिछले सारे सेशंस नहीं पढ़ेंगे, अगर आप रेनेसांस नहीं पढ़ेंगे, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं पढ़ेंगे, फ्रेंच और अमेरिकन रेवोल्यूशन नहीं पढ़ेंगे, कॉलोनियलिज्म नहीं समझेंगे किस तरह हुआ, तो आज का सेशन आप कनेक्ट नहीं कर सकेंगे। बेसिकली मैं कहना ये चाहता हूं कि मेरे सभी सारे सेशंस जो हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अगर आप नहीं देखेंगे प्रीवियस सेशंस को तो आप कैसे समझ पाएंगे मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी को, आप कैसे समझ पाएंगे कि हर सेशन में हम ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स तो इकट्ठा कर ही रहे हैं, लेकिन, लेकिन हमारा मेन एम्फेसिस रहता है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर, ताकि अगर हम किसी भी एग्जामिनेशन में बैठें तो एग्जामिनर हमें स्टंप ना कर सके। So make sure you watch all those previous sessions. और उसके अलावा अगर आप study iq के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो उस पर आपको मिल जाएगा सीएससी से रिलेटेड एक पूरा थरो कोर्स। उस कोर्स में 1300 से प्लस वीडियोस है, डेली करंट अफेयर अपडेट होता है, डेली की उस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस होती है उस एप्लीकेशन पर, right. So make sure you access that application, बहुत सारा मटेरियल उस एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, ठीक है। लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का। सो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो सबसे पहले जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये है आपका रोमन एम्पायर, ठीक है। सो रोमन एम्पायर के बारे में जो रेनेसांस वाला मेरा टॉपिक था उसमें मैं डिटेल में समझा चुका हूं। इसी मैप को मैंने वहां पर ही समझाया था। तो मैंने आपको बताया था कि किस तरह Roman empire eastern Roman empire और वेस्टर्न रोमन एम्पायर में टूट गया। तो आप देख पा रहे हैं ये भूमध्य सागर है और भूमध्य सागर यानी मेडिटरेनियन सी के आसपास रोमन एम्पायर पूरा का पूरा एस्टेब्लिश हुआ है, जिसमें इटालियन पेनिनसुला की जो प्रोट्रूडेंस है, ग्रीस की जो ग्री, ग्रीस के जो पेनिनसुला है इसकी जो प्रोट्रूडेंस है, इसका बहुत इंपॉर्टेंस है। और खास तौर पे कॉन्स्टेंटिनोपल, अलेप्पो, ठीक है, जेरूसलम, ये सारे जो शहर हैं जो कि चाइना से आने वाले सिल्क रूट को कनेक्ट करते हैं किससे, मेडिटरेनियन सी रूट से, या उसके अलावा रेड सी और हमारा ये जो गल्फ ऑफ पर्शिया है, यहां से आने वाला जो ट्रेड है भारत और साउथ ईस्ट एशिया के रास्ते, वो यूरोप से कनेक्ट होता है। तो रोमन एम्पायर का इतना ज़्यादा जो है वो संपन्न होने का कारण यही है कि इसकी कनेक्टिविटी ये चाइना और भारत और साउथ ईस्ट एशिया के ट्रेड के साथ जुड़ गया, और वहां से जो है वो वहां, वहां से जो ट्रेड कनेक्ट हुआ, ठीक है, तो उस ट्रेड से चांदी हो गई रोमन्स की।
लेकिन रोमन्स की अगर चांदी हुई तो जो मेनलैंड यूरोपियन जो ट्राइब्स हैं उन्होंने धीरे धीरे ईस्टर्न रोमन एम्पायर के बजाय वेस्टर्न रोमन एम्पायर पर प्रेशर डालना शुरू हुआ, शुरू किया। और हम भली भांति जानते हैं कि ईस्टर्न रोमन एम्पायर अपने इस ट्रेड कनेक्शन की वजह से बचा रह गया और वेस्टर्न रोमन एम्पायर क्या हो गया, क्रम्बल। ठीक है, तो ये बात हम ऑलरेडी बहुत अच्छे से समझते हैं। तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट शहर आपको दिख रहे हैं, रोम और कॉन्स्टेंटिनोपल। ठीक है, Rome being the capital of the Western Roman Empire and Constantinople being the capital of the Eastern Roman Empire. लेकिन after the fall of Western Roman Empire, देखिए अब इस मैप के माध्यम से आप क्लियरली देख सकते हैं कि वेस्टर्न रोमन एम्पायर खत्म हो चुका है और ईस्टर्न रोमन रोमन एम्पायर ऐसे का ऐसा बचा है। अब वेस्टर्न रोमन एम्पायर क्यों खत्म हो गया और ईस्टर्न रोमन एम्पायर ही क्यों बचा रह गया? जवाब जो है वो आप सिंपली कह सकते हैं कि ट्रेड राउट पे कंट्रोल था और जितनी भी ट्रेड राउट पे कंट्रोल होने की वजह से इकॉनमी सशक्त थी ईस्टर्न रोमन एम्पायर की, तो उनके पास आर्मी स्ट्रांग थी, तो वो रीडायरेक्ट कर सके जितना भी इन्वेजन है वो सारा वेस्टर्न रोमन एम्पायर की तरफ। वेस्टर्न रोमन एम्पायर धीरे धीरे खत्म हो गया। और अब इस मैप के माध्यम से देखिए, मैंने बोला ना आज हमें nation state समझने हैं कि मॉडर्न टाइम्स में यूरोप में जो नेशंस हैं वो किस तरह डेवलप हुए हैं। ठीक है, आज के हम टॉपिक में, आज के इस टॉपिक में हम ये पूरा फंडा समझने की कोशिश करेंगे कि प्रेजेंट टाइम्स में यूरोप में जो राष्ट्र हैं वो किस तरह बने। सो थ्रू आउट प्रोसेस, मैंने बोला ना इतिहास का भी इतिहास पढ़ना है, इसीलिए मैं अब मैं थ्योरी तो मैं आपको पढ़ाऊंगा नहीं क्योंकि एंशियंट की मेडिवल यूरोप की थ्योरी मैं अलग से पढ़ाऊंगा आपको, लेकिन कुछ एक मैप्स के माध्यम से मैं कहानी जो है वो एक संक्षेप में, अब मैं कहानी आपको जनरली सुना देता, उससे बेटर मुझे ऐसा लगता है कि इस मैप के माध्यम से मैं बेहतर तरीके से कह सकूंगा अपनी कहानी को, राइट। सो देखिए इस मैप में देखिए, ये मैप है, आप पढ़ सकते हैं एडी 476 सिरका का, ठीक है, एडी 476 का मान के चलिए, सिरका छोड़िए। यहां पर क्लियरली हम देख सकते हैं कि ईस्टर्न रोमन एम्पायर यानी हमारा बाइजेंटियम जो है वो सर्वाइव कर गया, और वेस्टर्न रोमन एम्पायर के रिमेन्स पर जो जर्मेनिक ट्राइब्स थी उन्होंने किंगडम्स एस्टेब्लिश कर लिए। तो यहां पर हमें सबसे पहले देखना है कि जब यूरोप ने मिडेवल पीरियड में एंटर किया तो ऐसे कौन से किंगडम्स थे जो कि मॉडर्न टाइम्स तक सर्वाइव कर गए हैं। तो हमें उन किंगडम्स के बारे में समझना है जो मॉडर्न टाइम्स तक सर्वाइव कर गए हैं। तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं kingdoms of kingdom of Franks, आपको फ्रैंक्स का किंगडम यहां पर दिख जाएगा, ठीक है। उसके अलावा आप दूसरा किंगडम आप देख सकते हैं ब्रिटोनिस का, तो ब्रिटॉन्स जो कि ब्रिटेन में मौजूद हैं। सो ये दो बहुत स्ट्रॉन्ग किंगडम्स हैं जो कि मिडीवल स्टार्ट में, यानी कि एंशिएंट जब खत्म हुआ या एंटिक्विटी, क्लासिकल एंटिक्विटी जब खत्म हुई यूरोप की, और जब यूरोप ने डार्क एजेस में कदम रखा या मिडिवल टाइम्स में खत्म रखा, डार्क एजेस पेट्रार्क ने कहा है फिफ्थ सेंचुरी से फोर्टीन सेंचुरी के पीरियड को। लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं फ्रैंक्स मौजूद हैं।
उसके अलावा सेक्शंस यहाँ पे मौजूद है। फ्रैंक्स के ऊपर देखिएगा सेक्शंस आपको दिख जाएंगे, और यही सेक्शंस हैं जो एंग्लो सेक्शंस के रूप में बाद में इंग्लैंड को स्थापित भी करते हैं। लेकिन इंग्लैंड में ब्रिटन्स मौजूद हैं, ठीक है। अच्छा, एंगल सेक्शंस, एंग्लो सेक्शंस जो है वो आपको ब्रिटेन में ऑलरेडी एस्टेब्लिश होते हुए नजर आ जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा बहुत सारी आपको किंगडम्स नजर आएंगी, kingdoms of Visigoths, so Gothic kingdoms बहुत सारी नजर आएंगी। यही गॉथिक किंगडम्स हैं जो पहले पैगनिज्म यानी कि पॉलीएंड्रस, नॉट पॉलीएंड्रस लेकिन पॉलीथीज्म यहाँ पर फैला हुआ था, बहुएश्वरवाद, और इनके ट्राइबल जो है वो देवता थे। फिर धीरे धीरे इन्होंने क्रिश्चियनिटी को अडॉप्ट किया है, ठीक है। सो इस मैप के माध्यम से जो हमें बेसिक चीज़ ध्यान रखनी है वो ये है कि 476 एडी में, यानी कि after the fall of Western Roman Empire, Franks और ब्रिटेन और या एंग्लो सैक्सन्स मौजूद हैं। वेस्टर्न रोमन एम्पायर जो है वो खत्म हो चुका है, ईस्टर्न रोमन एम्पायर मौजूद है, ठीक है, यानी कि रोमन एम्पायर अभी भी मौजूद है। उसके अलावा देखिए इटली में किंगडम ऑफ ओडोएसर है, ये जर्मेनिक ट्राइब्स में से निकल कर आया है, ठीक है। और स्लेव्स हैं, स्लेव्स भी मौजूद हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक आपने देखे, दिस वाज, ये यूरोप का हा-, यूरोप का जो है वो हालात थे after the fall of Western Roman Empire. अब देखते हैं after the fall of Western Roman Empire और मेडाइवल टाइम्स में जो पीक चल रहा था, यानी लगभग सिरका 1200 एडी के आसपास यूरोप में कौन-कौन सी किंगडम्स डेवलप हो गई, ठीक है। सो यानी कि 1200 एडी के आसपास कौन-कौन सी किंगडम स्ट्रांग है। सो फ्रैंक्स, हमें मजा, म, हमें जो है वो पता है कि फ्रैंक्स पहले से एस्टेब्लिश है, ठीक है। तो किंगडम ऑफ फ्रांस हमें यहां पर दिख रहा है। ब्रिटेन जो है वो पहले से थे, एंग्लो सैक्सन्स पहले से थे, तो किंगडम ऑफ इंग्लैंड हमें नजर आ रही है यहां पर भी, ठीक है। सो किंगडम ऑफ इंग्लैंड है, किंगडम ऑफ फ्रांस है। अब जब मैं आपको इस्लाम के बारे में पढ़ाऊंगा ना, एक अलग से सेशन लूंगा, तो उसमें मैं बताऊंगा कि किस तरह इस्लाम जो है वो अफ्रीका के रास्ते यूरोप में एंटर किया। तो यहां पर आपको खिलाफत नजर आ रही है स्पेन में, ठीक है। तो स्पेन वाले, स्पेन और पुर्तगाल वाले रीजन में देखिए, प्रेजेंट हिसाब से, प्रेजेंट डे के हिसाब से कैलिफेट ऑफ कार्डोबा आपको नजर आएगी और उसके नीचे फातिमिद कैलिफेट है, ठीक है। कैलिफेट, कैलिफेट का मतलब खली-, खिलाफत, ठीक है, खलीफे हैं यहाँ। सो कार्डोबा और फातिमिद खलीफे यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है, यूरोप की प्रॉक्सिमिटी में और खासकर यूरोप में स्पेन में। तो जब मैं आपको इस्लाम के बारे में कराऊंगा एक टॉपिक, वहां पर मैं ये समझाऊंगा कि कैसे ये यूरोप तक पहुंचे। लेकिन उसके अलावा देखिए जो पुराने किंगडम्स हैं, पुराने किंगडम्स में से kingdom of France, kingdom of England मौजूद है, और जो रोमन एम्पायर के जो रेमिनेंट बचे थे, देखिए वेस्टर्न रोमन एम्पायर पर जर्मेनिक ट्राइब्स ने, हुन्स ने अटैक किया और उनको रिप्लेस कर दिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनके रेमिनेंट नहीं बचे थे। उनके रेमिनेंट ने धीरे-धीरे अपने आप को कंसोलिडेट किया और होली रोमन एम्पायर फिर से एस्टेब्लिश किया। So after the fall of the Western Roman Empire, Holy Roman Empire Europe में फिर से उभर कर आया है। वही होली रोमन एम्पायर, देखिए वैसे तो एक अलग से टॉपिक लूंगा डिटेल में, वहां पर आपको समझाऊंगा कि पूरी क्रोनोलॉजी क्या है, लेकिन, लेकिन जर्मेनिक ट्राइब्स ने जो वेस्टर्न रोमन एम्पायर है उसको खत्म किया, ठीक है। अब वही जर्मेनिक ट्राइब्स जो है वो धीरे धीरे, देखिए this is how religion, Christianity ने जो है वो अपने आप को एक्सपेंड किया है। वेस्टर्न रोमन एम्पायर कैथोलिक धर्म को जो है वो लेकर चल रहा था और जर्मेनिक पैगन जो ट्राइब्स हैं उन्होंने उसको सबड्यू, सब्जुगेट किया। लेकिन वही जो कैथोलिक धर्म है वही उस जर्मेनिक ट्राइब को जो है वो एक किंगडम के रूप में फिर से एस्टेब्लिश किया, जिसको कहा गया होली रोमन एम्पायर। तो ये जो होली रोमन एम्पायर है, this is actually a German empire. तो जो जर्मेनिक ट्राइब्स हमें नजर आई थी after the fall of Western Roman Empire, वो जर्मेनिक ट्राइब अभी भी मौजूद है in the name of Holy Roman Empire. और गेम समझ-, समझिए, जिस रोमन एम्पायर को जर्मेनिक ट्राइब्स ने हराया, ठीक है, जिन रोमन एम्पायर, जिस वेस्टर्न रोमन एम्पायर को जर्मेनिक ट्राइब्स ने हराया, उस वेस्टर्न रोमन एम्पायर के कैथोलिक चर्च ने उस जर्मेनिक ट्राइब को एब्जॉर्ब कर लिया और हमें यहां पर एक और होली रोमन एम्पायर नजर आ गया जर्मन लैंग्वेज के साथ। तो जो होली रोमन एम्पायर है ये वही जर्मेनिक ट्राइब्स हैं, लेकिन क्रिश्चियनिटी ने एब्जॉर्ब कर लिया इसे बेसिकली। सो आप ये भी कह सकते हैं कि इन मतलब कि मेडाइवल टाइम जब से शुरू हुआ है यूरोप में, तीन मेन शक्तियां यूरोप में मौजूद हैं। कौन कौन से? फ्रैंक्स, ब्रिटेन और जर्मन्स। ठीक है, ये तीन मेन शक्तियां मौजूद हैं। अभी यूनिफाई नहीं हुआ है, जर्मनी एज अ कंट्री नहीं बना है, नहीं, मैं अगला टॉपिक लेकर आऊंगा यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, बिस्मार्क के बारे में समझाऊंगा आपको डिटेल में। लेकिन जो जर्मेनिक ट्राइब्स हैं, ठीक है, जर्मन भाषा बोलने वाले जो लोग हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। वो, वो मौजूद थे वेस्टर्न रोमन एम्पायर के समय भी, और वो अब जो है वो सिरका 1200 एडी के आसपास भी एक होली रोमन एम्पायर के रूप में मौजूद है। सो इस मैप में देखिए कौन-कौन सी और बड़ी शक्तियां हैं। बाइजेंटीन एम्पायर अभी भी मौजूद है, यानी रोमन्स वहां पर हैं, ग्रेको रोमन अभी भी वहां हैं। उसके अलावा मेनलैंड यूरोप में kingdom of France, kingdom of Burgundy Holy Roman Empire, kingdom of या डची ऑफ पोलैंड, किंगडम नहीं है एक्चुअली, डची है। सो डची ऑफ, डची क्या होता है मैं आपको समझाऊंगा। डची जैसे किंगडम होता है उसके नीचे होता है ड्यूकडम, ठीक है। किंगडम जो है वो किंग का होता है और डची जो है वो ड्यूक की होती है या डचेस की, ठीक है। सो डची ऑफ पोलैंड। अब देखिए पोलैंड जो है ये नि-, ये भी निकल कर आया है किससे, ये भी उन्हीं जर्मेनिक ट्राइब से बना है। और इधर रूस, ठीक है, किंगडम ऑफ रूस, या ये रूस जो है वो देखिए रूस एक भाषा रही, रूस एक कल्चर रहा, वही धीरे धीरे रशिया के रूप में उभरा है, लेकिन अभी वो अपने आप को रूस कहते हैं, ठीक है। सो किंगडम ऑफ रूस हमें नजर आ रहा है कब, मेडाइवल टाइम्स में या मिडिवल एजेस में या मिडल एजेस में, ठीक है। सो आप देखिए अभी यहाँ पर यूरोप में कौन-कौन सी बड़ी शक्तियां हैं। उसके नीचे देखिए सर्बिया, बुल्गारिया की किंगडम, ठीक है, क्रोशिया, क्रोशिया की किंगडम है, नीचे सिसिली भी मौजूद है, Sardinia, Sicily, Holy Roman Empire, उसके अलावा Burgundy, Serbia, Bulgaria, Hungary, Poland, रूस। उसके ऊपर दिख नहीं रहा है मैप में, लेकिन डेनमार्क, नॉर्वे और फिनलैंड भी मौजूद हैं। नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क, ये कुछ शक्तियां आपको मेडाइवल टाइम्स में नजर आ जाएंगी। अब सोचने की कोशिश कीजिए, यही शक्तियां आज जो है वो देश के रूप में, नेशंस के रूप में एस्टेब्लिश्ड है यूरोप में, राइट। और ये किंगडम्स है, kingdom of Norway, kingdom of Sweden, kingdom of Finland, इस मैप में मौजूद है, दिख नहीं रहे हैं अभी, ठीक है। किंगडम इंग्लैंड की, किंगडम फ्रांस की, ठीक है, kingdom Holy Roman Empire, Bulgaria, और उसके अलावा बरगंडीज की, और उधर आप जाएंगे तो रूस की भी है, हंगरी भी मौजूद है, right. So this is somewhere around 1200 AD के आसपास, ठीक है। अब एक मैप और देखिए, इस मैप में आइए। अब ये मैप है आपका सेवनटीन सेंचुरी का, ठीक है। अब सेवनटीन्थ सेंचुरी के आसपास यानी रेनेसांस के पीरियड के बाद का, ठीक है। अब रेनेसांस में मैंने आपको बताया था कि प्रोटेस्टेंट चर्च एस्टेब्लिश हो गए थे। जो मैंने पहले मैप दिखाया था ना, वो सब जो है वो किसके कंट्रोल में थे, वो सब वेटिकन के कंट्रोल में, यानी रोमन कैथोलिक चर्च के कंट्रोल में थे वो। अब ये है आपका आफ्टर द रेनेसांस मैप। अब रेनेसांस के बाद देखिए कौन-कौन सी शक्तियां आ गई हैं, ठीक है। सो रेनेसांस किस वजह से आया था, क्योंकि ऑटोमन तुर्कों ने बाइजेंटीन एम्पायर को खत्म कर दिया था। तो यहां पर अब आपको क्या नजर आ गया, ऑटोमन तुर्क नजर आ गए, ठीक है। सो ऑटोमन एम्पायर आ गया इधर शक्ति में। उसके अलावा देखिए और कौन-कौन से देश उभर गए, Portugal, Spain, France, England, Ireland, Denmark, और ऊपर मैप में नहीं नजर आ रहे, लेकिन नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और उधर रशिया, ये सारे देश जो है वो मौजूद हैं। उसके अलावा पोलैंड, लुथानिया, और यहाँ पर देखिए नीचे जहाँ पर इटली बाद में एस्टेब्लिश होगा एज अ कंट्री, यहाँ पर Sardinia, Sicily, Naples, Papal States, Italian states, उसके अलावा स्विस कॉन्फेडरेसी, और ये जो डच रिपब्लिक, इंग्लैंड के नीचे देखिए डच रिपब्लिक भी आपको नजर आएगा। और ये जो बीच में है ना, ये जो ब्लैक लाइन से एनक्लोज्ड है एरिया, बहुत खास ध्यान दीजिएगा, ये जो ब्लैक लाइन से एनक्लोज्ड है ना एरिया, और जो पिछले मैप से अगर आप कंपेयर करेंगे तो ये रीजन था आपका होली रोमन एम्पायर, और ये जो ब्लैक लाइन से एनक्लोज्ड है ना area, this is your the 39 states, ये वो 39 स्टेट्स हैं जो जर्मन भाषाएँ बोलती हैं, और ये होली रोमन एम्पायर के ही रेमिनेंट हैं, ठीक है। इन्हीं 39 स्टेट्स को जोड़कर बाद में जर्मनी राष्ट्र बनाया गया। लेकिन जब होली रोमन एम्पायर था वो जर्मेनिक भाषाएँ बोलते थे सारे, और ये जो 39 स्टेट्स हैं ये अभी छोटे-छोटे, क्योंकि देखिए अभी फ्यूडलिज्म फैला हुआ है, राइट, ये सारे जो है वो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, ठीक है। कोई किंगडम्स हैं, कोई ड्यूकडम्स हैं, कोई हो सकता है कि उससे नीचे रैंक के हों, ठीक है, कोई इबलिन्स है, कोई बैरन्स हैं, कोई नाइट्स हैं, ठीक है, ये सारा जो है वो फैला हुआ है यहाँ पर, ठीक है। इसमें आप देखिए बोहेमियंस हैं, सैक्सनी भी दिख रही है आपको यहाँ पर, उसके अलावा बवेरियंस भी नजर आएँगे, ठीक है, स्पेनिश नीदरलैंड्स भी नजर आएँगे। तो इस मैप में आप क्लियरली देख सकते हैं, so after the fall of Eastern Roman Empire, ठीक है, and after the Renaissance, this was the condition of Europe. ये बड़े राष्ट्र थे। अब यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली आपको नजर आ जाएँगे बड़े राष्ट्र कौन-कौन हैं, स्पेन, पोर्टुगल, फ्रांस और ब्रिटेन। क्यों? क्योंकि अभी ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज का समय था, ये ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज हो रही थी भर भर के, ठीक है। भारत को ढूंढ लिया, ढूंढ, ढूंढ लिया गया था अभी तक, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका पे कॉलोनीज एस्टेब्लिश हो गई थी, इसलिए सशक्त रूप में राष्ट्र जो है वो हमें देखने को मिल रहे हैं कौन-कौन से। अभी ये किंगडम्स हैं, एक बात और ध्यान रखिएगा, दीज ऑल आर किंगडम्स. ये या तो किंगडम्स हैं या तो फ्यूडल लैंड्स हैं, ठीक है। डची हो सकती है या डची से नीचे के जो जितने भी रैंक्स होते हैं वो सब हैं, ठीक है। कोई भी nation के रूप में नहीं उभरा है। इंग्लैंड आप बोल सकते हैं कि इंग्लैंड जो है वो कुछ समय बाद बनने जा रहा है एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, लेकिन ये सभी अभी क्या हैं, मोनार्कीज हैं। नेक्स्ट मैप में देखिएगा, अब ये नेक्स्ट मैप है 1700 सिरका या 1700 ईस्वी के आसपास, यानी अब धीरे धीरे हमें क्या नजर आ रहा है, देखिए अब इस 1700 ईस्वी के आसपास अब यहाँ पर देखिए और कौन-कौन से छोटे-छोटे बड़े जो है वो एम्पायर उभर कर आ गए। सो वही बड़ी-बड़ी शक्तियाँ, पुर्तगाल है यहाँ पर, किंगडम ऑफ स्पेन है, किंगडम ऑफ फ्रांस है, किंगडम ऑफ इंग्लैंड है, ठीक है। स्कॉटलैंड अलग हो गया इंग्लैंड से, देखिए यहाँ पर स्कॉटलैंड अलग हो गया। और नीचे इटली वाले रीजन में देखिए इटली वाले रीजन में। अब स्पेन के कंट्रोल में है देखिए सिसिली और नेपल्स, इटली वाले रीजन में kingdom of Spain, Spanish monarchy के कंट्रोल में है नेपल्स, सिसिली और सार्डिनिया। अब ये सिसिली, सार्डिनिया, नेपल्स, ये नाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी आगे यूनिफिकेशन ऑफ इटली में टॉपिक आपको कराने जा रहा हूं। देखिए, प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध या उससे भी पहले 19वीं 20वीं शताब्दी की बड़ी यूरोपियन शक्तियां अगर आप कहें तो कौन-कौन से? Britain, France, Spain, Portugal, Germany, Italy, Netherlands, Prussia, Russia, उसके अलावा नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन, ये तो है ही। ठीक है, तो ये कुछ बड़ी शक्तियां हैं। अब ये बड़ी शक्तियां क्या हैं? ये राष्ट्र हैं, nation है। हमें यही तो समझना है ना आज कि nation कैसे बने। तो इनमें से ब्रिटेन हमें बहुत पहले से नजर आ रहा है, फ्रैंक्स हमें बहुत पहले से नजर आ रहे हैं, होली रोमन एम्पायर और फिर जर्मनी जो है वो बहुत पहले से हमें देखने को मिला। हमने देखा मिडेवल टाइम से शुरू से ही हमें ये नजर आ रहे हैं। लेकिन इटली यूनिफाइड नहीं है अभी तक, जर्मनी भी यूनिफाइड नहीं है। होली रोमन एम्पायर है और 39 जो है वो जर्मन, जर्मेनिक भाषाएं बोलने वाले छोटे-छोटे क्या है, फ्यूडल्स हैं। ठीक है, छोटी-छोटी फ्यूडेटरीज हैं, इनको जोड़ना आवश्यक है। इनको जोड़ा कब गया मुझे बताएंगे तुरंत कमेंट में, इनको जोड़ा कब गया, मैंने वो टॉपिक आपको कराया है। ठीक है, तो यहां पर फिर से देखिए जो ब्लैक लाइन थी आउटलाइन कर रखा था उसी को रेड जो है वो आउटलाइन किया हुआ है। ठीक है, इसमें देखिएगा यहां पर एक हैप्सबर्ग जो हंगरी मोनार्की थी, वही हैप्सबर्ग और वही जो है वो बाद में ऑस्ट्रिया के नाम से जानी गई। ऑस्ट्रिया की रॉयल फैमिलीज हैं ये हैप्सबर्ग। ठीक है, उसके अलावा हनूवर और स्विस फेडरेशन, स्विस फेडरेशन क्या है, ये भी 25-27 कुछ ऐसे छोटे-छोटे जो है वो फ्यूडेटरीज हैं, तेईस सॉरी 23 छोटी-छोटी जो है फ्यूडेटरीज है, उनको जोड़कर स्विट्जरलैंड बनता है। ठीक है, तो आप ये कहेंगे, यहां पर सवाल ये बनता है, ऊपर देखिए पोलैंड, लिथुआनिया है, रशिया है उसके बाद। ठीक है, तो आप ये कहेंगे कि ये सारी जो छोटी-छोटी फ्यूडेटरीज हैं इनको जोड़कर nation बनाए गए हैं, या तो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बड़े nation है लाइक फ्रांस, स्पेन, ब्रिटेन, ये ऑलरेडी, और नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड ऊपर जो है वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बड़े नेशंस हैं। ठीक है, तो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग, एग्जिस्टिंग बड़े नेशंस हमें एंशिएंट टाइम से कौन-कौन से नजर आ रहे हैं? एंशिएंट नहीं, स्टार्टिंग मेडिवल टाइम के स्टार्टिंग से। सो ब्रिटेन, फ्रांस, उसके अलावा नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ये ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो है वो बड़े राष्ट्र हैं। और उसके अलावा हमने जब एंटर किया किसमें, रेनेसांस के पीरियड के बाद स्पेन और पुर्तगाल भी हमें दो बड़े राष्ट्र नजर आ गए। लेकिन जर्मनी और इटली जो बड़े राष्ट्र बने हैं ये कैसे बने हैं? ये छोटे छोटे फ्यूडेटरीज को जोड़कर। कैसे फ्यूडेटरी? जो आपस में सेम कल्चर शेयर करते थे, सेम भाषा बोलते थे, उनको जोड़ दिया और राष्ट्र बना दिया। ठीक है, तो आप ये क्लियरली बोल सकते हैं कि यूरोप में इस समय जो राष्ट्र मौजूद हैं वो भाषा और कल्चर के आधार पर बांटे गए हैं। ठीक है, आप क्लियरली बोल सकते हैं Italy is a land where people speaks Italian. ठीक है, मतलब समझ रहे हैं ना, इटालियन भाषा के ऊपर ही इटली राष्ट्र का नाम है। फ्रांस राष्ट्र है क्योंकि फ्रेंच उनकी भाषा है, फ्रेंच उनकी भाषा है इसीलिए फ्रांस उनका राष्ट्र है। इस्पानिया उनकी भाषा है, स्पेनियल, इसलिए उनका राष्ट्र है स्पेन। पोर्तुगीज उनकी भाषा है इसलिए उनका राष्ट्र है पुर्तगीज, पुर्तगाल, या पोर्टुगल उनका राष्ट्र है इसलिए उनकी भाषा है पोर्तुगीज। तो दोनों बातें बोल सकते हैं आप, भाषा के आधार पर nation है और nation के आधार पर भाषा है। ठीक है, और भाषा किस चीज का पार्ट है? कल्चर का, राइट। इंग्लैंड जो है वो कौन सी भाषा बोल रहे हैं? वो इंग्लिश बोल रहे हैं इसलिए इंग्लैंड, या इस तरह कहा जाए कि वो इंग्लैंड में रहते हैं इसलिए वो इंग्लिश बोल रहे हैं, राइट। समझ रहे हैं ना आप, दोनों चीजें हैं, दोनों दोनों चीजें आप बोल सकते हैं एक साथ। ठीक है, सो भाषा के आधार पर या, या जो प्रोमिनेंट कल्चर है, जो सिमिलर कल्चर है, उस आधार पर राष्ट्रों को बांट दिया गया। तो जर्मनी, इसका मतलब जर्मनी को यूनिफाई किया गया है इस आधार पर कि जितनी भी फ्यूडल फ्यूडेटरीज थी जो जर्मन भाषा और उस सिमिलर कल्चर को फॉलो करती थी, उनको जोड़ दो और जर्मनी बना दो। इटली को यूनिफाई किया गया है इस आधार पर कि जितने भी छोटे छोटे फ्यूडेटरीज या राष्ट्र या राज्य जो इटली इटालियन भाषा बोलते थे या इटालियन डायलेक्ट्स बोलते थे, उनको जोड़ दो और इटली राष्ट्र बना दो। ठीक है, तो अभी तक देखिए सिरका 1700 हमें जो इंग्लैंड, जो यूरोप में मौजूद बड़ी शक्तियां थी, क्या पुर्तगाल राष्ट्र बन चुका है, स्पेन मौजूद है, फ्रांस मौजूद है, इंग्लैंड मौजूद है, स्कॉटलैंड आयरलैंड मौजूद है, ऊपर डेनमार्क मौजूद है, स्वीडन फिनलैंड नॉर्वे मौजूद है, रशिया मौजूद है, लेकिन पोलैंड और लिथुआनिया अभी भी जुड़ा हुआ है, ये अलग अलग दो राष्ट्र नहीं बने हैं। ठीक है, जर्मन जर्मनी का भी यूनिफिकेशन नहीं हुआ है और इटली भी अभी यूनिफाइड नहीं है, और इधर ऑटोमन एम्पायर प्रेवलेंट है। सो सिरका 1700 में जो पॉलिटिकल कंडीशन है वो ये है यूरोप की। आइए आगे बढ़ते हैं। अब इस मैप के माध्यम से देखिएगा, अब ये है आपका मैप, बहुत इंटरेस्टिंग मैप है, ये भी कुछ उसी समय का है। ठीक है, 1750s 1770s के बीच का, यानी जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन धीरे धीरे हिट करने लगी थी। और यहाँ पर जो बहुत इंपॉर्टेंस की चीज़ है वो है ग्रेट ब्रिटेन। ठीक है, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और आयरलैंड ने एक जो है वो कंबाइंड अपनी मोनार्कीज को जोड़ लिया और ग्रेट ब्रिटेन हमें एस्टेब्लिश होता हुआ नजर आया। तो यहाँ पर हमारे पास ग्रेट ब्रिटेन है। सो 1750s यानी जब ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की शुरुआत हो गई, तब कौन कौन सी बड़ी शक्तियाँ हैं, इस मैप में आपको क्लियरली नजर आ रहा है, ठीक है। पुर्तगाल, स्पेन दो राष्ट्र मौजूद हैं, फ्रांस मौजूद, अभी ये सारी किंगडम्स है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर किंगडम वर्ड नहीं यूज किया गया है, but most of these are kingdoms और वन और अदर फॉर्म ऑफ फ्यूडेटरीज, ठीक है। So Portugal, Spain, France, Great Britain, Sweden, Denmark, Russia, Ottoman Empire, Hungary, ये बड़े हमें क्लियरली राष्ट्र नजर आ रहे हैं। उसके अलावा पॉलिश लुथानिया कॉमनवेल्थ जुड़ी हुई है, प्रूशिया राष्ट्र अभी भी मौजूद है। देखिए प्रूशिया जो है वो धीरे धीरे डिसॉल्व हो गया। यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी जो अगला मैं टॉपिक आपको कराने जा रहा हूं उसमें प्रूशिया के बारे में आपको मैं डिटेल में समझाऊँगा, अलग से मैं आप लूँगा प्रूशिया का, समझाऊँगा प्रूशिया क्या था, रशिया को प्रूशिया से किस क्यों हमें कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है, और क्यों रशियन और प्रूशिया जो है वो सिमिलर भी है, right. So this is somewhere around seventeen sixties के आसपास का मैप है ये, और इसमें आप क्लियरली देख सकते हैं कि Italy is yet not unified, Italy अभी भी जुड़ा नहीं है, इटली भी, इटली अभी भी Sicily, Naples, papal states, papal states यहां पर जहां पर पोप का कंट्रोल है, राइट। उसके अलावा टस्नी, जेनोवा, सेवॉय, स्विट्जरलैंड जो है वो स्विट्जरलैंड की कॉन्फेडरेसी ने अपने आप को एक राष्ट्र रूप में एस्टेब्लिश कर लिया है। जो तेईस छोटी छोटी फ्यूडेटरीज थी स्विट्जरलैंड की वो जुड़ गई हैं आपस में। उसके अलावा वेनिस देखिए अलग है, और बड़े होली रोमन एम्पायर अभी भी अलग है, सैक्सनी उसके साइड में है, ठीक है। ऊपर Hanover, Brandenburg, Dutch Republic, Austrian Netherland, ये सारे अलग अलग हैं अभी, छोटे छोटे राष्ट्रों में जुड़े नहीं हैं ये, ठीक है। अभी नेशन बिल्डिंग नहीं हो पाई इनकी, नेशन नहीं बन पाए हैं। सो, यहां पर आपको फिर से जो है वो ये रेड आउटलाइन नजर आ रही है। ये जो रेड आउटलाइन है ना, यही वो एरिया है जो कि ये आपका होली रोमन एम्पायर है। ये जो रेड आउटलाइन वाला एरिया है ना, ये सारे लोग जर्मेनिक भाषाएँ बोलते हैं या वन और अदर डायलेक्ट ऑफ जर्मेनिक भाषा बोलते हैं, इसको होली रोमन एम्पायर कहा जाता है। और ये जो छोटे छोटे आपको नजर आ रहे हैं ना होली रोमन एम्पायर के अंडर, ये सारी, ये वो थर्टी नाइन जो है वो स्टेट्स हैं जिनकी कन्फेडरेसी बनेगी बाद में, ठीक है। सो आई होप आपको ये मैप भी समझ आया होगा। अगले मैप में देखिए, ये बहुत इंटरेस्टिंग मैप आ गया हमारे पास। दिस इज नेपोलियन, ठीक है। अब ये नेपोलियन का एम्पायर है अठारह सौ दस में। सो अभी हमने जस्ट इससे पहले फ्रांस देखा था, हमने फ्रांस फ्रेंच रेवोल्यूशन पूरी समझी। हमने फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद मैंने आपको बोला है नेपोलियन पर मैं अलग से सेशन लूँगा, ठीक है। सो फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद नेपोलियन शक्ति में आता है और नेपोलियन धीरे धीरे फ्रांस की बाउंड्रीज को एक्सपेंड करना शुरू करता है। तो ये तो फ्रेंच एम्पायर है, ठीक है। फ्रेंच एम्पायर ने देखिए किस किस को एब्जॉर्ब किया। फ्रेंच एम्पायर ने हनोवर, नीदरलैंड को, ठीक है, ऑस्ट्रियन नीदरलैंड को एब्जॉर्ब कर लिया। और मोस्ट ऑफ द जो होली रोमन एम्पायर है उसको डायरेक्ट कंट्रोल में लाया फ्रेंच एम्पायर। तो ये जो डार्कर कलर में आपको नजर आ रहा है ना French empire, this is under the direct control of किसके?
नेपोलियन बोनापार्टे के, ठीक है। और देखिए आप, इसने जो है वो इटली पर भी कंट्रोल किया। और जो आपको लाइटर शेड ऑफ पर्पल नजर आ रहा है, this is under the influence of Napoleon. This area was controlled by Napoleon, Napoleon but not directly. तो इसमें आपको पूरा स्पेन, पूरी बाकी की बची हुई जो है वो होली रोमन एम्पायर और नीचे इटली तक पूरा एरिया जो है वो कंट्रोल में है। उसके अलावा जो पिंकिश कलर में आपको नजर आ रहा है, दीज वर द एम्पायर, देखिए ना यहां पर लिखा हुआ है, these were the empire who helped Napoleon, ठीक है। ये नेपोलियन की इन्होंने हेल्प मतलब मदद करी और पुर्तगाल और यूनाइटेड किंगडम के खिलाफ जो है वो नेपोलियन लड़ रहा था, ठीक है। तो ये नेपोलियन का एम्पायर है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि नेपोलियन ने कौन-कौन सी शक्तियां, केवल पुर्तगाल और यूनाइटेड किंगडम के अलावा बाकी सब पे या तो उसका डायरेक्ट कंट्रोल है, या तो उसका इनडायरेक्ट कंट्रोल है, या तो बाकियों ने उसकी मदद करी। तो कौन-कौन सी बड़ी शक्तियां थी? Italy was not unified, but Italy के जो स्कैटर्ड स्टेट्स थे। उसके अलावा Holy Roman Empire direct control या इनडायरेक्ट कंट्रोल उस पर था। उसके अलावा हंगरी, ठीक है, बल्गेरिया और जो पोलैंड, लुथेनिया है, रशिया वगैरह, इन सबसे जो है वो, इन सबको इन्फ्लुएंस किया किसने? नेपोलियन ने, और फ्रेंच एम्पायर को एक्सपेंड किया। लेकिन after the defeat of Napoleon in the battle of Waterloo, जो मोनार्कीज हैं उन्होंने डिसाइड किया कि ऐसे नहीं चलेगा काम, हमें बैठकर डिसाइड करना पड़ेगा कि जो फ्रांस में हुआ वो अन्य राष्ट्रों में ना हो, अन्य मोनार्कीज में ना हो। जो फ्रांस की जनता ने लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी के नाम पर अपने ही राजा को मार दिया, अपने ही अन्य मंत्रियों को मार दिया, सो यानी कि जो जनता का गुस्सा है ये अन्य मोनार्कीज में ना फैले, इसलिए कॉन्फ्रेंस ऑफ वियना रखी गई। और मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कॉन्फ्रेंस ऑफ वियना के बारे में डिटेल में। सो आइए इस मैप के माध्यम से देखते हैं कि कॉन्फ्रेंस ऑफ वियना में या ट्रीटी ऑफ वियना में क्या फैसला लिया गया। तो अब ये मैप है after the treaty of Vienna. आप क्लियरली देख सकते हैं किंगडम ऑफ स्पेन मौजूद है, kingdom of Portugal, kingdom of France. मैंने आपको बताया था ना, जितना एरिया नेपोलियन ने जीता वो वापस ले लिया गया फ्रांस से, लेकिन फ्रांस का खुद का कोई एरिया नहीं छीना गया। सो 1790 तक जो फ्रांस के पास एरिया था वो इंटैक्ट रहा, और उसके बाद जो उसने एरिया जीता है नेपोलियन ने, उसको वापस करना पड़ा। That means kingdom of Netherlands देखिए दे दिया, और उसके अलावा नीचे किंगडम ऑफ सार्डिनिया जो है वो छोड़ना पड़ा किसे? फ्रांस को। लेकिन यहां पर देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट घटना घटी। वो ट्रीटी ऑफ वियना में क्या था?
ट्रीटी ऑफ वियना में एक बहुत इंपॉर्टेंट घटना ये थी कि जो 39 जर्मेनिक फ्यूडेटरीज हैं उनको जोड़कर एक जर्मेनिक कन्फेडरेसी जो है वो एस्टेब्लिश की गई थी, ठीक है। सो उसके अलावा देखिए यहाँ पर ऑस्ट्रियन एम्पायर मौजूद है, ठीक है, यही है आपका हैप्सबर्ग या हंगेरियन एम्पायर के रूप में भी नाम जाना जाता है। उसके अलावा Ottoman empire, Russian empire, kingdom of Sweden and Norway, Finland, ये सारे जो है वो मौजूद है अभी भी। लेकिन देखिए वियना में Italian kingdom and other small states को भी जोड़कर एक कन्फेडरेसी तैयार कर दी गई, यानी जर्मनी और इटली के यूनिफिकेशन की तरफ कदम जो है वो 1815 में बढ़ा लिया गया था मोनार्कीज द्वारा, ठीक है। सो अब यूरोप में हमें बड़ी शक्तियां पुर्तगाल, स्पेन, फ्रांस, ब्रिटेन, दूसरी साइड प्रूशिया, रशिया, हंगरी या ऑस्ट्रिया कह लीजिए, ऑटोमन एम्पायर, तुर्क जो है वो अभी भी हैं, ठीक है। लेकिन होली रोमन एम्पायर को जोड़कर, जर्मेनिक ट्राइब्स को जोड़कर, क्या नॉट जर्मेनिक ट्राइब्स लेकिन जर्मेनिक भाषा बोलने वाली जो फ्यूडेटरीज है उनको जोड़कर एक कन्फेडरेसी तैयार कर दी गई, और एक इटालियन भाषा बोलने वाले राष्ट्रों को, मतलब जितने भी छोटे मोटे स्टेट्स थे उनको जोड़ दिया गया। अब इस अगले मैप में देखिए यही सेम चीज़ है जो मैंने अभी आपको समझाया ना, वही सेम मैप है, मैप है ये यूरोपियन 1815, लेकिन एक थोड़ा सा अलग अलग कलर्स में है बेसिकली, और इसमें थोड़ा और डिटेल में दिया हुआ है। So kingdom of Portugal, kingdom of Spain, kingdom of France, kingdom of United Kingdom of Britain, ठीक है, किंगडम ऑफ डेनमार्क, ऊपर kingdom of Sweden and Norway. उसके अलावा नीचे देखिएगा ये, ये जो रेड आउटलाइंड है ये जर्मनी, ये जो जर्मेनिक ट्राइब्स हैं इनको यूनिफ-, इनको जो है वो कॉन्फेडरेट कर दिया गया। उसके अलावा empire of Austria, Ottoman empire, ये कुछ बड़े एम्पायर्स यहाँ पर मौजूद हैं। इटली अभी भी यूनिफाइड नहीं है, देख रहे हैं आप, इटली अभी भी यूनिफाइड नहीं है। But this is Europe in 1870s या 1880s के आसपास देखिए, अब जो है वो इटली और जर्मनी भी यूनिफाई हो चुका है। ये है 1870 के आसपास का यूरोप, ठीक है, यानी कि नाइनटीन सेंचुरी के एंड में और ट्वेंटियथ सेंचुरी में कदम रखने से पहले यूरोप में कुछ ये बड़ी शक्तियां थी। तो आप क्लियरली देख सकते हैं यूनाइटेड किंगडम है, स्कैंडिनेविया है। स्कैंडिनेविया कहने का मतलब होता है the combined kingdoms of Nor-, Norway, Sweden and Finland, ठीक है। उसके अलावा रशिया, प्रूशिया को यूनिफाई कर दिया गया है। फ्रांस जो है वो, फ्रांस तो हम कब से देख रहे हैं, जब से मिडिल एजेस स्टार्ट हुई थी तब से फ्रांस मौजूद है। स्पेन और पुर्तगाल हमें 1200 एडी के आसपास ही नजर आने शुरू हो गए थे, ठीक है। उसके अलावा इटली यूनिफाई हो गया, ऑटोमन अभी भी मौजूद है, हंगरी या हैप्सबर्ग जो है वो अभी भी मौजूद है, ठीक है, हनोवर अभी भी मौजूद, मौजूद है, और नीदरलैंड की किंगडम अभी भी एस्टेब्लिश्ड है।
ठीक है, डेनमार्क अभी भी है। सो दिस वाज 1870। अब हम देखते हैं 1900 यानी ट्वेंटियथ सेंचुरी में एंटर करते ही यूरोप का क्या हाल था। So this was, this is the map, this is a map of twentieth century Europe. इसमें आप जो है वो देखेंगे, देख पाएंगे पुर्तगाल, Spain, France, United Kingdom, Norway, Sweden, Finland, Russia, नीचे इटली यूनिफाई हो चुका है, जर्मनी पूरा बड़ा यूनिफाई हो चुका है, नीदरलैंड्स है, स्विट्जरलैंड आपको नजर आएगा, बुल्गारिया, रोमानिया, सर्बिया और ऑटोमन एम्पायर। सो अब जो है वो राष्ट्रों के रूप में तैयार हो चुका है, ठीक है, राष्ट्र आ चुके हैं, बड़े-बड़े ठेकेदार एस्टेब्लिश हो चुके हैं, बड़े-बड़े राष्ट्र सारे आ गए। कौन-कौन से? स्पेन, पुर्तगाल, फ्रांस, इटली, स्विट्जरलैंड, जर्मनी, ठीक है, और उसके ऊपर जो है वो Netherlands, United Kingdom, Norway, Finland, Sweden और रशिया, और नीचे हंगरी, बुल्गारिया, और हंगरी और बुल्गारिया के साइड में कौन है? रोमानिया और सर्बिया, और इटली जो है वो जुड़ चुका है, और नीचे ऑटोमन एम्पायर या टर्की, ठीक है। अब ये जो हालात बने ना यूरोप में, इसके बाद छिड़ा है विश्व युद्ध, पहला विश्व युद्ध 1914, ठीक है। सो विश्व युद्ध तक के मैप्स मैंने आपको दिखा दिए। अभी विश्व युद्ध जब मैं आपको लेके आऊंगा ना topic unification of Germany, unification of Italy जब टॉपिक लेकर आऊंगा, तो ये जो अभी मैंने दो तीन मैप आपको इससे जस्ट पहले दिखाए हैं उनको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन इन मैप्स के माध्यम से मैं आपको बताना क्या चाहता हूं, इन मैप के माध्यम से मुझे ये एस्टेब्लिश करना है कि after the fall of Western Roman Empire कौन कौन से किंगडम्स मौजूद थे। सो उस समय में हमने होली, उस समय हमने जर्मेनिक ट्राइब्स देख ली, ठीक है। After the fall of Western Roman Empire Germanic tribes मौजूद हैं, लेकिन उन जर्मेनिक ट्राइब्स को एक जर्मनी राष्ट्र के रूप में 20वीं सदी में आकर, राइट, सॉरी not बीसवीं लेकिन उन्नीसवीं सदी में, सदी में आकर जो है वो उन सभी जर्मन भाषा बोलने वाले जितनी भी फ्यूडेटरीज थी उन सबको जोड़कर जर्मनी राष्ट्र के रूप में एस्टेब्लिश किया गया। किसके द्वारा, किसकी मदद से? बिस्मार्क की मदद से। वो हम अगला ही चैप्टर लेंगे। लेकिन हमें आज के, आज के इस टॉपिक में हमें यह समझना है कि नेशन बिल्डिंग का मतलब क्या था यूरोप में, ठीक है। तो इसीलिए मैं चाहता था कि एक बार आप मैप्स के माध्यम से देख लें कि किस तरह धीरे-धीरे नेशंस डेवलप हुए हैं ये, ठीक है। सो आइए अब मैं कुछ स्टेटमेंट्स के माध्यम से यही सारे फंडे आपके क्लियर करता हूं। सो I hope इन मैप्स के माध्यम से आपको कुछ जो मैं आपको समझाना चाहता था वो आपको पता चला होगा। लेकिन अभी मैं धीरे-धीरे टॉपिक्स को जब आगे ग्रो करूंगा, ठीक है, unification of Germany, unification of Italy, world war, ठीक है, तो बार-बार इन्हीं मैप्स को लेकर आऊंगा और आपको दिखाऊंगा, समझाऊंगा कि देखिए किसने कहां पर ग्रो किया, सारी चीजें बारीकी से समझ आएंगी आपको।
ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट है, देखिए राइज ऑफ nation states. अब हमें समझना शुरू करना है। ठीक है, कौन सी nation states की बात हो रही है? जो मॉडर्न टाइम्स, मॉडर्न टाइम्स में यूरोप में जो nation states एस्टेब्लिश हुई, ठीक है, या जो प्रेजेंट टाइम में यूरोप में नेशंस हैं, जो राज, जो राष्ट्र हैं, वो कैसे बने, ये हमें समझना है। तो मैप के माध्यम से कुछ मैंने ओवरव्यू देने की कोशिश करी, अब मैं आपको स्टेटमेंट्स के माध्यम से समझाऊंगा ये सारी चीजें और उसके साथ जुड़े हुए कॉन्सेप्ट्स, क्योंकि मैंने बोला ना कॉन्सेप्ट बिल्डिंग आंसर राइटिंग के लिए हमारा सारा गेम। कॉन्सेप्ट बिल्डिंग करनी है, मुझे सेंटेंसेस सिखाने हैं आपको कैसे फॉर्म होते हैं, मुझे आपको सिखाना है कि कैसे लिखा जाता है, मुझे आपको सिखाना है कि क्या-क्या कॉन्सेप्ट पर आप लिख सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें आपके दिमाग में प्रिपेयर्ड होनी चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं। पहला स्टेटमेंट देखते हैं। In the first half of the eighteen hundreds three forces struggled for supremacy in European societies. अठारहवीं सदी, एटीन हंड्रेड्स, नॉट अठारहवीं लेकिन उन्नीसवीं हो गया ना, eighteen hundreds is nineteen century, right. So nineteen century या एटीन हंड्रेड्स में तीन मुख्य शक्तियां यूरोप पर डोमिनेट कर रही थी। सो, इससे पहले कि हम इन तीन मुख्य शक्तियों के बारे में पढ़ें स्टेटमेंट में, लेकिन हम थोड़ा सा अपनी जो समझ है उसको टटोल के देखते हैं। हमें अभी तक क्या पता है? हमें अभी तक ये पता है कि रेनेसांस आया था, है ना। हमें यह पता है कि रेनेसांस की वजह से साइंटिफिक टेम्पर डेवलप हुआ था। हमें यह पता है साइंटिफिक टेम्पर डेवलप होने की वजह से ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज हुई थी। ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज होने की वजह से यूरोपीय राष्ट्रों को North America, South America, African, South East Asian और इंडियन सबकॉन्टिनेंट पे कॉलोनीज एस्टेब्लिश करने का मौका मिला था। कॉलोनीज एस्टेब्लिश होने की वजह से धीरे-धीरे ट्रेड बढ़ा था। धीरे-धीरे ट्रेड के बढ़ने की वजह से प्रेशर बढ़ा था इकोनॉमी पर, ठीक है, सप्लाई बढ़ाने का प्रेशर बढ़ा था। और सप्लाई बढ़ाने के प्रेशर में नेचुरली, नेचुरली ब्रिटेन में ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गई, क्योंकि ब्रिटेन में ऐसे जो है वो हालात थे, वहां पर relative political stability, geographical features Britain के, अबंडेंस ऑफ नेचुरल रिसोर्सेस, ठीक है, उनके पास वहां पर गरीब और अनएम्प्लॉयड मजदूर था, इस तरह की गवर्नमेंट वहां पर एस्टेब्लिश थी जो मदद कर सकती थी इस काम में। सो उन सारे फैक्टर्स की वजह से नेचुरली ब्रिटेन में क्या आ गया, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। और उस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से जो मर्केंटलिज्म है उसको और बूम मिला। मर्केंटलिज्म को जो बूम मिला है, इस वजह से एक नए तरीके का इकोनॉमिक सिस्टम धीरे-धीरे डेवलप होने लगा, कैपिटलिज्म डेवलप होने लगा, और जिससे एक मिडिल क्लास जो है वो एक भयंकर रूप से स्ट्रांग उभरने लगी। अब वो जो, वो जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है वो यूरोप में आप मान के चल सकते हैं कि 1750 के बाद शुरू हुआ, लेकिन 1840, 1820, ठीक है, तब जो है वो उसने तूल पकड़ी और फिर धीरे-धीरे 1840 के बाद जो है वो यूरोप से नीदरलैंड्स में एंटर करता है 1850, फिर धीरे-धीरे वो यूरोप के 1870, 1880, 1890, धीरे-धीरे यूरोप के अन्य भागों में फैलता है वो, मेनलैंड यूरोप में।
इससे हुआ क्या? इससे धीरे धीरे यूरोप में भी एक मिडिल क्लास जो है वो डेवलप होती गई। अब मिडिल क्लास जैसे ही हम सुन, सोचते हैं ना आज, तो हम ये सोचते हैं कि एक जो है वो इकोनॉमिकली वीक क्लास, लेकिन उस समय मिडिल क्लास का मतलब क्या था? उस समय क्या थी? एक तो एरिस्टोक्रेटिक क्लास थी जो नोबल्स थे, दूसरे थे आपके जो चर्च की क्लर्जी थी, और तीसरे थे आपके कॉमनर्स। सो चर्च की क्लर्जी यानी कि चर्च और जो नोबल्स हैं वो दोनों साथ में मिलके कॉमनर्स को भली भला बेवकूफ बना रहे थे। अब ये एरिस्टोक्रेटिक और चर्च की क्लर्जी और कॉमनर्स के बीच में एक ऐसी क्लास उभर के आई जो कि इकोनॉमिकली सशक्त थी, जिन्होंने फ्यूडल लॉर्ड्स को चैलेंज किया, जिन्होंने फ्यूडल लॉर्ड्स के बार्टर सिस्टम को चैलेंज किया अपने द्वारा लाई गई नई जो है वो प्रीशियस मेटल्स की करेंसी से, जिसकी वजह से जो जो मोनार्क्स हैं, जो कि फ्यूडल सिस्टम की वजह से उनके पास अथॉरिटी की कमी आ गई थी, तो उन्होंने कैथोलिक चर्च और फ्यूडल लॉर्ड्स को छोड़कर प्रोटेस्टेंट चर्च और मर्चेंट्स का साथ दिया और हमें धीरे धीरे कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज डेवलप होती हुई नजर आई। ठीक है, तो ये सब चीजें हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं, हमने पिछले सेशन में बेहतरीन तरीके से इन सारे पॉइंट्स को एस्टेब्लिश कर लिया है। तो आइए देखते हैं ये जो हमने पॉइंट सारे एस्टेब्लिश करे हैं। ठीक है, तो हमारी तीन यूरोपियन सोसाइटी 1800s यानी नाइनटीन सेंचुरी, तीन हम जो है वो वर्गों में कैसे बांट सकते हैं यूरोपियन सोसाइटी को। तो सबसे पहले देखिए, जो सबसे पहली फोर्स थी यूरोपियन सोसाइटी में वो थी कंजर्वेटिव्स। कंजर्वेटिव्स कौन थे? They were usually wealthy property owners and nobility and argued for protecting the traditional monarchies of Europe. ये कौन थे? They were the usually wealthy property owners and nobility and argued for protecting the traditionally monarch traditional monarchy in Europe. तो मैंने बोला ना, जो ट्रेडिशनल मोनार्कीज हैं वो कमजोर फ्यूडल लॉर्ड्स की वजह से थी। फ्यूडल सिस्टम में क्या होता है? फ्यूडल लॉर्ड्स मजबूत होते हैं और मोनार्क होते हैं कमजोर, और एक जो है वो एक स्ट्रगल चलता है फ्यूडल लॉर्ड्स, चर्च और मोनार्क्स के बीच में, शक्ति के लिए जो है वो आपस में खींचतान चलती है। लेकिन एक मिडिल क्लास, एक मर्चेंट क्लास उभर जाने की वजह से ये जो मोनार्क्स हैं ये मिडिल क्लास की तरफ चले गए और मिडिल क्लास ने इन मोनार्क्स को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। ठीक है, तो यहां पर हमें ये है वो कंजर्वेटिव्स, ये वो कंजर्वेटिव्स है, ये जो नई नया जो या तो नए वेल्दी मर्चेंट्स जो डेवलप हुए हैं, किसकी वजह से? मर्केंटाइल इकोनॉमिक पॉलिनी की पॉलिसी की वजह से जो नया मर्चेंट वर्ग डेवलप हुआ है, या जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नोबिलिटी जिसने बिजनेस करना शुरू कर दिया, जिसने ये मर्केंटाइल पॉलिसी अपनानी शुरू कर दी, उन्होंने मोनार्कीज का सपोर्ट करना शुरू कर दिया और फ्यूडल लॉर्ड्स और चर्च हो गया कमजोर।
तो पहले तो ये कंजर्वेटिव हैं जो चाहते हैं कि मोनार्की बनी रहे। वो क्यों चाहते हैं मोनार्की बनी रहे? वो इसलिए चाहते हैं क्योंकि मोनार्क जो है वो ऐसे कॉन्स्टिट्यूशनल फैसले करते रहे, ऐसा लेजिस्लेशन करते रहे जिससे इन मर्चेंट्स को फायदा होता रहे। और ऐसे लेजिस्लेशन से मतलब क्या है कि ऐसे जो है वो कानून बनाते रहे किन के लिए? आम जनता के लिए, पीजेंट्री के लिए, लेबर के लिए, ठीक है, स्लेव्स के लिए ऐसे कानून बनाते रहे जिससे मर्चेंट्स को फायदा होता रहे। सो ये हम पहला हमें यहाँ समझ आ गया कंजर्वेटिव्स कौन है, ऐसे wealthy property owners and nobility and argued for protecting the traditional monarchies of Europe. तो अगर मोनार्कीज बची रहेंगी तो उनके जो, उनकी जो मर्केंटाइल पॉलिसी है वो लागू रहेगी, ठीक है। In certain cases in France conservatives approved of constitutional monarchies. France में मैंने आपको बताया था ना, फ्रांस में सेकंड स्टेट के लोग फर्स्ट थर्ड स्टेट के लोगों से जाकर जुड़ गए थे, ठीक है, जब वो प्लेज ले रहे थे कहां पर, टेनिस कोर्ट में, ठीक है। सो वही पॉइंट है यहां पर कि जो, अ, नोबिलिटी है वो फ्रांस में या फ्रांस, फ्रांस की जो, फ्रांस के जो कंजर्वेटिव्स हैं उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को सपोर्ट किया, ठीक है। क्यों? क्योंकि after the oath of the tennis court हमें फ्रांस में कुछ समय के लिए ब्रीफली कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की एस्टेब्लिश होती हुई नजर आई, ठीक है। तो ये तो पहली फोर्स है कंजर्वेटिव्स, तो हम भली भांति समझते हैं कंजर्वेटिव्स कौन है। सेकंड बात करते हैं liberals. They were mostly middle class business leaders and merchants and wanted to give more power to elected parliaments, but only to parliaments in which the educated and landowners could vote. अब देखिए, जो शुरुआती ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज हुई तो ऑब्वियसली उस समय पीजेंट्स जो है वो शुरुआती जॉब, यानी कि फिफ्टींथ सिक्सटींथ सेंचुरी की जो ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज हैं, फिफ्टींथ सिक्सटींथ सेंचुरी में जो मर्चेंट्स निकले हैं, ट्रेडर्स निकले हैं यूरोप से, भले ही वो पुर्तगाल के हों, स्पेन के हों, फ्रांस के हों या ब्रिटेन के हों, वो सभी जो ट्रेडर्स निकले हैं यूरोप से बाहर, वो सभी जो हैं वो मिडल, वो मिडिल क्लास के नहीं थे, वो शुरुआती एरिस्टोक्रेटी और नोबिलिटी, एरिस्टोक्रेसी और नोबिलिटी ही थी, ठीक है। तो जो मर्केंटलिज्म पॉलिसी बिल्कुल शुरुआत में यानी कि फिफ्टींथ और सिक्सटींथ सेंचुरी में जो अडॉप्ट की गई है, वो अडॉप्ट की गई है एरिस्टोक्रेसी और नोबिलिटी क्लास द्वारा। सो जो पहला मर्चेंट क्लास है, वो पहला मिडिल क्लास का जो पहला फेज है या मिडिल क्लास डेवलप होने के जो पहला फेज है, वो कहां से निकल कर आया है? वो एग्जिस्टिंग मर्चेंट, सॉरी, वो एग्जिस्टिंग एरिस्टोक्रेटिक क्लास में से ही निकल कर आया है। क्योंकि सोच के देखिए, शुरुआत में ट्रेड किसने किया होगा? शुरुआत में तो ट्रेड एग्जिस्टिंग जो नोबल्स हैं जिनके पास ऑलरेडी पैसा है उन्होंने किया होगा ना, ठीक है। सो शुरुआत में तो जो पीजेंट्री है वो तो नहीं आगे होंगे ट्रेड करने, धीरे धीरे वो डेवलप हुए ना, धीरे धीरे वो मिडिल क्लास में आए हैं, ठीक है। सो कहने का मतलब ये जो कंजर्वेटिव्स है वो उनसे भी बना हुआ है, लेकिन।
धीरे धीरे तो जो देखिए, जो शुरुआत में जो मर्चेंट बने उनका मोनार्की का साथ लेना स्वाभाविक था, लेकिन जो धीरे धीरे जो है वो जिनका फाइनेंशियल स्टेटस उभरा है उनको वो कंपटीशन है किसके लिए? वो कंपटीशन है ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बड़े मर्चेंट्स के लिए जो कि मोनार्क्स का साथ ले चुके हैं। समझने की कोशिश कीजिए, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बड़े मर्चेंट्स फिफ्टींथ और सिक्सटीन सेंचुरी में जो निकले हैं वो ऑलरेडी मोनार्क्स का साथ ले चुके हैं, और अब सिक्सटीन सेंचुरी के बाद जो मर्चेंट उभर रहा है, फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी के बाद या सेवनटीन सेंचुरी में जो अब एक नई मर्चेंट क्लास जो उभर रही है, ये जो है वो एक नया पैटर्न ढूंढ रही है अपने लिए। तो इन्होंने, इन लोगों ने जो है वो अब कहा कि नहीं, हमें अब रिप्रेजेंटेटिव सरकार चाहिए। ठीक है, क्यों? क्योंकि इनको मोनार्क्स जो है वो नहीं पैटर्नाइज कर रहे, क्योंकि मोनार्क्स के साथ तो जो शुरुआती मर्चेंट्स हैं वो जुड़ गए, तो इनको एक अलग तरीके का गवर्नमेंट सिस्टम चाहिए, तो ये कहलाए लिबरल्स। ठीक है, तो इन्होंने ये, ये जो मर्चेंट्स थे या middle, mostly middle class business leaders थे, ये चाहते थे कि इलेक्टेड हो पार्लियामेंट, ना कि मोनार्कियल सिस्टम चले, इलेक्टेड पार्लियामेंट्स आए जिसमें से हम में से ही लोग जो हैं वो जाकर बैठे वहां पे। फिर देखिए, जब ये जो नया, बिल्कुल ध्यान से समझिए, शुरुआत में जब वर्ल्ड ट्रेड बढ़ी, वर्ल्ड ट्रेड शुरू हुई, तो जो अर्ली एरिस्टोक्रेट्स हैं उन्होंने वर्ल्ड ट्रेड करना शुरू किया, वो मर्चेंट के रूप में उभर कर आए, उन्होंने मोनार्क का साथ दिया। ठीक है, कुछ समय बाद एक नया जो है वो क्लास ऑफ मर्चेंट उभर के आया, उसने मांगा कि उसका साथ मोनार्क्स ने नहीं दिया, तो उन्होंने मांगा कि हमें रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट चाहिए। उनका पलड़ा जब भारी होने लगा तो मोनार्क्स ने उनका साथ दिया, तो हमें कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज बनती हुई नजर आई। आई होप इस बारीकी को आप समझ रहे हैं। ठीक है, सबसे पहला फेज ऑफ मर्चेंट जो निकल कर आए हैं वो आए हैं एरिस्टोक्रेटिक क्लास से ही। क्यों? क्योंकि स्वाभाविक है जो सबसे शुरू में ट्रेड किया होगा वो शुरुआती जो ट्रेडर्स होंगे वो नोबिलिटी और एरिस्टोक्रेटिक क्लास से ही निकल कर आए होंगे। लेकिन जो धीरे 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 जो मर्चेंट क्लास डेवलप हुआ है, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की या एक पार्लियामेंट की जो डिमांड करनी शुरू करी, तो मोनार्कीज अब उनकी तरफ शिफ्ट हो गई, तो हमें कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज नजर आती है बनती हुई। तो ये हैं वो लिबरल्स। और अब तीसरे हैं radicals, favoured drastic change to extend democracy to the people as a whole. They believed that government should practice the ideals of French Revolution. This was still a radical idea even 30 years after the revolution. As conservatives, liberals and radicals debated issues of government, a new movement called nationalism was emerging. देखिए, कंजर्वेटिव्स कौन है? कंजर्वेटिव्स वो बिल्कुल शुरुआती मर्चेंट्स हैं जो मोनार्की चाहते हैं। लिबरल्स कौन है? लिबरल्स हैं सेकंड फेज ऑफ मर्चेंट जो चाहते हैं पार्लियामेंट एस्टेब्लिश हो।
और तीसरे आए रेडिकल। रेडिकल्स कह रहे हैं कि एब्सोल्यूट हमें जो है वो ट्रू रिपब्लिक चाहिए, ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, क्योंकि जो लिबरल्स हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की के लिए सेटल हो गए कुछ समय बाद, ठीक है। लेकिन जो रेडिकल्स हैं वो कह रहे हैं कि नहीं, हमें रिपब्लिक ही चाहिए, हमें फ्रेंच रेवोल्यूशन वाला काम करके दो, खून खराबा करना है हमें, हमें जो है वो इक्वालिटी लिबर्टी वाले जो सारे आइडियाज़ है वो इम्प्लीमेंट करने हैं, हमें एक रिपब्लिक क्रिएट करना है, ठीक है। ये रेडिकल्स है। अब यूरोप में 1800 में ये तीनों पॉलिटिकल ग्रुप्स आपस में लड़ रहे हैं कि मोनार्की होनी चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम होना चाहिए, यानी कि पार्लियामेंट होना चाहिए या रिपब्लिक होना चाहिए। तीनों शक्तियां आपस में लड़ रही हैं। ऐसे में एक चौथी शक्ति और उभर कर आ रही है, वो है nationalism. आज हमें वो nationalism समझना है कि ये nationalism क्या है, ठीक है। सो हमने सबसे पहले समझा इन कुछ पॉलिटिकल शक्तियों को, कंजर्वेटिव, लिबरल्स और रेडिकल्स। ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा आपको गोलमोल लगेगा लेकिन सोचिएगा, उस पूरी टाइमलाइन को लिखिए। कंजर्वेटिव्स कौन है? वो शुरुआती मर्चेंट्स हैं जो एरिस्टोक्रेटिक क्लास से निकले, जब शुरुआत में क्या हुई ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज और शुरुआत में वर्ल्ड ट्रेड शुरू हुआ, ठीक है, तो उनका फायदा था मोनार्कीज के साथ रहकर। दूसरा फेज यानी कि लिबरल्स कौन है? लिबरल्स वैसे मिडिल क्लास के या छोटे, ठीक है, वो ऐसे छोटे मर्चेंट्स हैं जिनका मोनार्कीज के साथ सिस्टम नहीं बैठ सका, क्योंकि मोनार्कीज, मोनार्कीज ने पैटर्नाइज कर रखा है किसे, बड़े मर्चेंट्स को, या बड़े मर्चेंट्स और मोनार्कीज जुड़े हुए हैं। तो अब वो अपने लिए रिप्रेजेंटेशन चाहते हैं, अपने लिए एक रिप्रेजेंटेटिव सरकार चाहते हैं, इसलिए वो चाहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन बने और पार्लियामेंट एस्टेब्लिश हो। और तीसरे हैं रेडिकल, वो चाहते हैं रेवोल्यूशन ले आओ, ले आओ ऑल आउट, ठीक है, सभी लोगों को जो है वो इंडिविजुअल शक्तियां प्रोवाइड करो। और जो बिल्कुल, क्योंकि देखिए जो लिबरल्स हैं, ये लिबरल्स भी किसानों की बात नहीं कर रहे, ये लिबरल्स भी पीजेंट्स की बात नहीं कर रहे हैं, ये लिबरल्स भी मर्चेंट्स ही हैं। लेकिन जो रेडिकल्स हैं ये कह रहे हैं कि जो थर्ड एस्टेट है समाज का, समाज का थर्ड एस्टेट का भी जो थर्ड ग्रुप है, वहां से रिप्रेजेंटेशन निकलनी चाहिए। This was their radical approach. लेकिन अब हमें nationalism उभरते हुए नजर आएगा। देखिएगा, this movement would blur the lines that separated these political theories. Next point देखते हैं अब हम, nationalism क्या है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले nationalism को समझते हैं, यूरोपियन डेफिनेशन देखते हैं, यूरोप में nationalism का क्या मतलब था उस समय, ठीक है। So nationalism is the belief that one's greatest loyalty should not be to the king और an empire but to a nation of people and share a common culture and history. देखिए nationalism का बेसिक मतलब क्या है, यहां पर आपको समझना पड़ेगा, वही nation और किंगडम में क्या डिफरेंस होता है।
ठीक है, मैंने आपको बताया था ना, किंगडम किसका है, एक राजा का, और nation किसका है, उस पॉलिटिकल रीजन के लोगों का। उस पर्टिकुलर, किसी एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल रीजन में कोई एक पर्टिकुलर कल्चर डेवलप हुआ होगा, तो उस कल्चरल, उस, उस कल्चरल ग्रुप को अगर आप इकट्ठा कर दोगे एक साथ तो कहेंगे कि वो एक nation है। This is the very basic definition of nation, कि nation is from the people and kingdom is of a monarch. एक मोनार्क का किंगडम है और nation लोगों से मिलकर बनता है। और वो लोग कैसे, अब देखिएगा, वो लोग ऐसे जो कि एक सिमिलर कल्चर जो है वो शेयर करते हैं। They share a similar culture और अ सिमिलर history. ऐसे लोग जो सिमिलर कल्चर और सिमिलर history शेयर करते हैं, अगर वो किसी एक ज्योग्राफिकल रीजन में इकट्ठा होकर रहते हैं तो उसको आप nation कह सकते हैं। तो ये nationalism की भावना अब यूरोप में उभर कर आई। यूरोप में यह भावना आई कि जो किंगडम्स हैं, अब देखिए किंगडम अगर राजा का है तो राजा की मर्जी है वो किंगडम को कहीं मर्जी एक्सपेंड करे, ठीक है। Kingdom is not bound by culture, यानी कि फ्रेंच कल्चर, फ्रेंच कल्चर जहां पर है और जो फ्रांस का किंगडम है वो अपने आप को स्पेनिश कल्चर पर एक्सपेंड कर सकता है या स्पेनिश कल्चर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकता है। वो अपने अंदर जो है वो जर्मन या होली रोमन कल्चर जो है वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकता है। वो अपने अंदर जो है वो रशियन कल्चर को एब्जॉर्ब कर सकता है। Kingdom, kingdom has no bounds कि वो कितने कल्चर को एब्जॉर्ब कर सकता है, लेकिन nation हैज बाउंड। Nation जो है वो वही ज्योग्राफिकल एरिया होगा जो कि कल्चरली बाउंड होगा, ठीक है, सिमिलर कल्चर या सिमिलर history रखने वाले लोग जहां रह रहे होंगे, ठीक है। सो सेकंड पॉइंट देखिएगा, when the nation also has its own independent government it becomes a nation state. अब एक ऐसा ज्योग्राफिकल रीजन जिसमें सेम कल्चर और सेम history शेयर करने वाले लोग रह रहे हैं और उनके ऊपर उन सभी लोगों को गवर्न करने के लिए एक ही गवर्नमेंट आ गई, तो वहां पर आपको nation state मिल गया, ठीक है। अब वो गवर्नमेंट के, वो, अब वो गवर्नमेंट किस तरह की है, वो रिपब्लिक है, मोनार्कियल है, ठीक है, एरिस्टोक्रेटिक मिलिट्री एरिस्टोक्रेसी है या एक, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, ये डिफाइंड नहीं है, ठीक है। लेकिन एक कोई ज्योग्राफिकल रीजन जिसमें कोई एक पर्टिकुलर कल्चर शेयर करने वाले लोग या कोई एक पर्टिकुलर history शेयर करने वाले लोग रहते हैं और उनके ऊपर अगर कोई गवर्नमेंट है तो वो एक nation state है। This is the definition, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, nationalism is a multi-dimensional concept which is reflected in the communal identification with one's nation. Communal identification with one's nation. अब ये जो कम्युनल आइडेंटिफिकेशन वर्ड है ना, इसको आप सोचेंगे जब भी कम्युनल वर्ड आता है ना तो हम धर्म पे ही क्यों ले जाते हैं? कम्युनल कम्युनल का मतलब होता है सांप्रदाय। अब सांप्रदाय जो है वो धार्मिक भी हो सकता है, सांप्रदाय जो है वो क्षेत्रीय भी हो सकता है, यानी रीजनल भी हो सकता है। किसी पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर कल्चर को फॉलो करने वाला भी तो एक संप्रदाय हो सकता है ना, राइट? और उसमें हो सकता है कई सारे धर्म हो। लेकिन यूरोप के केस में सभी जो है वो क्रिश्चियंस ही थे, ठीक है, मोस्टली क्रिश्चियंस भी थे, यहूदी और इस्लामिक भी थे, लेकिन मोस्टली क्रिश्चियन थे। अब क्रिश्चियंस में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट्स या अन, या एंजेलिक, ठीक है, ये छोटे छोटे जो है वो अलग अलग सेक्ट थे क्रिश्चियनिटी के, लेकिन they were mostly Christians. So Europe में जो nation बिल्डिंग है ना, वहाँ पर ये समस्या नहीं थी, ये झगड़ा नहीं था, क्योंकि सभी जो है वो सिमिलर धर्म के ही थे, ठीक है। अब भारत जैसे देश में झगड़ा ये है कि भारत में मल्टी कल्चरल तो है ही, लेकिन मल्टी एथनिक सोसाइटी भी है, है ना, मल्टी रिलीजियस सोसाइटी भी है। अब ऐसे देश में कल्चरल आइडेंटिफिकेशन देना कि कल्चरल आइडेंटिफिकेशन के आधार पर एक nation हमने बनाया है, हम नहीं कह सकते ना ऐसा। यूरोप में nation की डेफिनेशन क्या दी गई कि सिमिलर कल्चर या सिमिलर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रखने वाले लोगों के ऊपर जब कोई एक एक गवर्नमेंट आकर उनको गवर्न करने लग जाती है तो हम हम उसे nation state कहेंगे, ठीक है, प्रोवाइडेड क्या है, सिमिलर कल्चर या सिमिलर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। लेकिन भारत में जहाँ पर different different ethnicity, different different culture के लोग माइग्रेट करके आते गए आते गए, और भारत देखिएगा कल्चर जो है वो डेवलप होता है किससे, ज्योग्राफिकल फीचर से, है ना। भाषा, खान पान, वेशभूषा, ये सब ज्योग्राफी की वजह से डेवलप होता है। अब यूरोप में जो ज्योग्राफी है वो लगभग सिमिलर है, पेनिनसुलर रीजन को छोड़ दीजिए, ठीक है, पेनिनसुलर रीजन में थोड़ा सा टेम्परेट माहौल बन जाता है, लेकिन यूरोप में लगभग जो है वो ज्योग्राफिकल फीचर्स सिमिलर हैं। वैसे एल्प्स की पहाड़ियां हैं और भी बहुत सारे पहाड़ी रीजन हैं, लेकिन मौसम लगभग बराबर रहता है, कोई खास बड़ा उतार चढ़ाव नहीं है ज्योग्राफी में। लेकिन भारत जैसे देश में जहां पर एक साइड जो है वो बड़े पहाड़ हैं, पठारी क्षेत्र है, रेगिस्तानी क्षेत्र है, पेनिनसुलर रीजन है, ठीक है, कोस्टल आइलैंड्स हैं, उसके अलावा रिवर बेसिन्स हैं, प्लेन लैंड है। सो भारत में इतने ऐसे ऐसी बात नहीं है कि प्लेन्स यूरोप में नहीं है, कि पेनिनसुला यूरोप में नहीं, यूरोप में नहीं है, कि यूरोप में आइलैंड्स नहीं है, लेकिन मौसम जो है वो भारत में कई करवटें बदलता है। इतनी करवटें जो है वो मौसम नहीं बदलता। क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से भी भारत में अलग अलग कल्चर जो है वो पनपे हैं भारतीय उपमहाद्वीप पे ही, ठीक है। North India, South India, East India, West India, चार तो ये बेसिक कल्चर्स आप बांट ही सकते हैं। उसके अलावा राज्य टू राज्य बहुत सारे कल्चर्स हैं, ठीक है। तो जो यूरोपियन डेफिनेशन है इसके आधार पर तो भारत के बहुत सारे टुकड़े हो जाने चाहिए, राइट। लेकिन ऐसा नहीं है, भारत को फिर भी जो है वो एक बड़े राष्ट्र के तौर पर एस्टेब्लिश किया गया है। सो nationalism भारत के लिए एक अलग डेफिनेशन लेकर आएगा, nationalism के लिए एक अलग डेफिनेशन हमारी रहेगी, ठीक है। लेकिन यूरोप के लिए nation की डेफिनेशन उनके कल्चर के आधार पे थी, ठीक है। इसीलिए मैंने जैसे बोला ना, फ्रेंच भाषा बोलने वाले फ्रांस में रह रहे हैं, स्पेनिश भाषा बोलने वाले स्पेन में, पुर्तगीज बोलने वाले पोर्टुगल में, इंग्लिश बोलने वाले इंग्लैंड में, है ना, जर्मनी बोलने वाले जर्मन में। अब ऐसा नहीं है बेल्जियम में भी तो जर्मन बोल रहे हैं, पोलैंड में भी तो जर्मन बोल रहे हैं, ठीक है, स्विट्जरलैंड में भी कुछ डायलेक्ट जर्मनी के बोले जा रहे हैं। तो ये चीज़ें मैं आपको धीरे धीरे समझाता हूँ, ऐसा क्या हुआ, क्यों हुआ, ठीक है। खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। सो nationalism is a multi, इसलिए मैंने बोला ना nationalism एक मल्टी डायमेंशनल कॉन्सेप्ट है, आप किसी एक डेफिनेशन में नहीं बांध सकते nationalism को। nationalism के बहुत सारे फंडे हैं, बहुत सारे फंडे, बहुत कॉम्प्लेक्स चीज है। nationalism एक सेंटिमेंट है, एक फीलिंग है, ठीक है। देखिए बेसिक, बेसिकली nationalism क्या है, nationalism एक सेंटिमेंट है, एक फीलिंग है, एक साइकोलॉजिकल एक जो है वो फीलिंग है कि आप कहीं से बिलोंग करते हैं, ठीक है। एक साइकोलॉजिकल फीलिंग है of collective belonging of some, some geographical extent, ठीक है। सो वही ये नेक्स्ट पॉइंट है, देखिएगा, it is more of a psychological feeling rather than a political ideology. Nationalism is a psychological feeling rather than a political ideology, and if it is a psychological feeling it gets manipulated real easily. Nationalism को, nationalism के सेंटिमेंट को मैनिपुलेट करना, nationalism के सेंटिमेंट के साथ खेलना सरकारें करती आई हैं। यूरोप में भी, भारतीय उपमहाद्वीप में भी, चाइना में भी, रशिया में भी, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका में भी, हर कहीं। मैंने बोला ना रीजनली नहीं ग्लोबली सोचना शुरू कीजिए। अब मैं भारत में से बोल रहा हूं कि भारत की सरकार ने nationalism की सेंटिमेंट का दुरुपयोग किया, ठीक है। अब मैं ये एग्जिस्टिंग सरकार के लिए भी बोल सकता हूं, मैं पिछले 20 साल के 1990 के बाद के सरकार जितनी भी आई है उसके लिए भी बोल सकता हूं, मैं यही सेम चीज आजादी के बाद की जो सरकारें रही उसके लिए भी बोल सकता हूं, मैं यही सेम बात स्वतंत्रता संग्राम के दौरान, क्योंकि ये जो nationalism की सेंटिमेंट का उपयोग और दुरुपयोग करना, उपयोग और दुरुपयोग जो है वो एक क्या है, एक पर्सपेक्टिव की बात है। मेरे हिसाब से उपयोग और आपके हिसाब से दुरुपयोग, ऐसा जो है वो आर्ग्यूमेंट किया जा सकता है। So for the sake of argument तो कहीं भी आप कह सकते हैं कि ये nationalism की भावना का दुरुपयोग या उपयोग किया आपने, ठीक है। सो अगर आप इस आर्ग्यूमेंट में उलझ रहे हैं तो बाहर निकल आइए। मैंने बोला ना रीजनल नहीं ग्लोबली सोचना शुरू कीजिए। आपको यह देखना है कि nationalism के सेंटिमेंट का यूज कहां कहां किया गया, कैसे कैसे किया गया और किस political, economic, social, religious, cultural, ideological gain के लिए किया गया।
समझ गए आप? Political, social, cultural, religious, ideological gains. या ये जो मैंने आपको बताया ना, ये पाँच छह जो एस्पेक्ट्स हैं ये बहुत जगह पर अप्लाई होते हैं और मैं ही आपको अपने सेशंस में करता हुआ नजर आ जाऊँगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, unlike the state which is oriented towards gaining and maintaining self governance और full sovereignty over a territory, nationalism is a nationalism is something by which the people of a particular region such as a homeland having a shared sense of culture and history identify themselves as a part of a common tradition and are willing to share their destinies. इस स्टेटमेंट को एक बार फिर से देखिए, unlike the state which is oriented towards gaining and maintaining self governance और full sovereignty over a territory. Bharat को nation के रूप में कंसोलिडेट करने का अंग्रेजों का मोटिव क्या था? भारत ना कहकर कहा जाए भारतीय उपमहाद्वीप को एक nation के रूप में कंसोलिडेट करने का मोटिव अंग्रेजों का क्या था? मोटिव था पॉलिटिकल कंट्रोल भारत पर लाया जाए, इसलिए क्योंकि वो भारत को गवर्न करना चाहते थे। वो भारत में देखिए पहला स्टेटमेंट क्या है, unlike the state which is oriented towards gaining and maintaining self governance, they wanted, they wanted to gain and they wanted to maintain their self governance over Indian subcontinent, despite of the fact that it is a multi-ethnical, multicultural, multi-religious region, पूरा जो, पूरा जो, अ, सबकॉन्टिनेंट है इंडिया का, ठीक है, तो वो एक पॉलिटिकल अथॉरिटी लाना चाहते थे, वो गवर्नमेंट लाना चाहते थे, ठीक है। तो एक तो इस आधार पर nation बनता है। भारत की आजादी के बाद भी जो भारत की इंटरिम गवर्नमेंट थी वो क्यों भारतीय उपमहाद्वीप को जोड़कर रखना चाहती थी? क्योंकि वो पूरे भारतीय उपमहाद्वीप पर गवर्न करना चाहती थी, क्योंकि पूरे भारतीय महाद्वीप को अगर एक साथ गवर्न किया जाएगा तभी पूरे भारतीय महाद्वीप की पूरी जो टोटल जनसंख्या है उन सबको फायदा हो सकता है। समझ रहे हैं आप? इन, मैं जब पूरे भारतीय उपमहाद्वीप की बात कर रहा हूं तो मैं पाकिस्तान को, बांग्लादेश को इंक्लूड करके बोल रहा हूं। तो पूरे भारतीय महाद्वीप को एक ही राष्ट्र के रूप में एस्टेब्लिश रखने के पीछे इंटरिम गवर्नमेंट इसलिए पड़ी हुई थी क्योंकि अगर इसलिए वो इसलिए हैदराबाद को, जम्मू कश्मीर को, पाकिस्तान को, बांग्लादेश को अलग नहीं होने देना चाहते थे। वो वो चाहते थे पूरा भारत जुड़ा रहे ताकि भारत की सभी पॉपुलेशन को फायदा मिले, क्योंकि जितना बड़ा ज्योग्राफिकल एक्सटेंट होगा किसी राष्ट्र का, ऑब्वियसली उसके पास उतने ज्यादा रिसोर्सेज होंगे, राइट। सो सेल्फ गवर्नेंस का जो मोटिव है, एक वो भी मोटिव है nation बिल्डिंग के पीछे। लेकिन ठीक है, सेल्फ गवर्नेंस और full sovereignty over a territory. Nationalism is something by which people of particular region such as homeland having a shared sense of culture and history identify themselves as a part of common tradition and willing to share their destinies. अब ये जो अगली डेफिनेशन है ना nation की, पहली डेफिनेशन क्या है कि एक बड़े गव-, एक बड़े ज्योग्राफिकल रीजन पर सेल्फ गवर्नेंस लाना चाहते हैं तो आपने nation एस्टेब्लिश किया। दूसरी डेफिनेशन क्या है कि आप सिमिलर कल्चर के लोग हैं इसलिए आप एक nation चाहते हैं। तो हैदराबाद अपना nation अलग क्यों चाहता था? क्योंकि वो कह रहे थे कि हम हैदराबादी एक similar geographical, uh, geographical as well as religious और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी हमारे पास, रिलीजियस हमारे पास, अ, नॉट रिलीजियस लेकिन कल्चरल जो है वो बैकग्राउंड है हमारे पास, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है सिमिलर, जोग्राफिकल हमारा जो है वो पूरा एरिया जो है वो जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो हमें एक अलग राष्ट्र बना दो, हम एक अलग nation है एक्चुअली। इसीलिए पाकिस्तान भी बोल रहे थे कि हम जो है वो सभी कल्चरली सेम है, हमें एक अलग राष्ट्र होना चाहिए, ठीक है। इसीलिए जम्मू कश्मीर भी कह रहा था हमें एक अलग राष्ट्र होना चाहिए। इसीलिए पहले मराठे, ठीक है, अंग्रेजों के शक्ति पर प्रशस्त होने से पहले मराठे भी तो यही कह रहे थे कि हमें एक अलग राष्ट्र होना चाहिए क्योंकि हम ज्योग्राफिकली, कल्चरली, हिस्टोरिकली एक जैसे लोग हैं, राइट, समझ रहे हैं ना आप। इट इज नॉट कि बाद में मुस्लिम जो कल्चरली मुस्लिम जो स्टेट्स हैं उन्होंने ये डिमांड करी, मराठे भी तो शुरू में यही डिमांड कर रहे थे। मराठे भी तो इसीलिए पूरे जितना ज्यादा हो सके मराठा लैंड को कॉन्फिडरेट और कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है। तो ये nationalism की भावना है। अब नेक्स्ट देखिएगा, when combined with the state it constitute a nation state. State का मतलब क्या? राज्य, मतलब गवर्नमेंट। यहां पर जो है वो गवर्नमेंट के लिए यूज हुआ है स्टेट वर्ड का, यानी एक nation क्या है? एक ऐसा ज्योग्राफिकल लैंड जिसमें सिमिलर कल्चर शेयर करने वाले, सिमिलर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड शेयर करने वाले लोग रह रहे हैं, और उनके ऊपर अगर उनकी गवर्नमेंट आ जाए, राज्य आ जाए, स्टेट आ जाए, तो nation state हमारा तैयार हो जाता है मिलकर, ठीक है। Which seeks to impart political colors to this sense of identification. Nation state क्या है कि उनकी एक पॉलिटिकल अथॉरिटी हो। देखिए, मान लीजिए अगर पोलिश कल्चर फॉलो करने वाले लोग कहते हैं कि हम पोलिश लोग हैं, हम पोलिश भाषा बोलते हैं, हम इस पर्टिकुलर कल्चर को फॉलो करते हैं और हमारी ये पर्टिकुलर गवर्नमेंट है, हमें अब रिकॉग्नाइज कीजिए एज अ पॉलिटिकल शक्ति। तो जब तक स्पेन, पुर्तगाल, नीदरलैंड्स, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, उस साइड रशिया, नीदरलैंड और ऊपर जो है वो स्वीडन, नॉर्वे, उनको as a country, as a political authority recognise नहीं करेंगे, तब तक वो nation नहीं कहला सकते, ठीक है।
It seeks to hold that a nation should govern itself, it should be free from unwanted outside interference and it should have links to the concept of self determination. देखिए nation की एक और डेफिनेशन क्या है? जिसके पास सेल्फ गवर्नेंस हो। सेल्फ गवर्नेंस का मतलब क्या है? जिसके पास अपनी खुद की पॉलिटिकल अथॉरिटी, जिसके पास अपने खुद के जो है वो इंटरनेशनल अफेयर्स में फैसला लेने की, डिसीजन लेने की क्षमता, जिसकी अपनी खुद की इकोनॉमी हो, ठीक है, जो अपने खुद के इकोनॉमिक फैसले ले सके, जो अपने खुद के इंटरनेशनल अफेयर के फैसले ले सके, जो कि अपने खुद के पॉलिटिकल फैसले ले सके, जिसके ऊपर किसी और का कंट्रोल ना हो, ठीक है। लाइक भारत को अंग्रेजी सरकार डोमिनियन स्टेटस देना चाहती थी, तो भारत एक nation नहीं रहता, भारत एक डोमिनियन रहता किसका? ब्रिटेन का। क्यों? क्योंकि भारत के ऊपर सोवरेनिटी जो है वो ब्रिटेन की रहती, सेल्फ गवर्नेंस भारत की नहीं होती, स्वराज नहीं होता भारत के पास, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। सो, जैसे कि मैंने बोला ना, आज का हमारा टॉपिक कंसेप्चुअल है, तो इन्हीं लाइंस में से मैं घुमा घुमा के वर्ल्ड हिस्ट्री के भी और इंडियन हिस्ट्री के भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट जोड़ता जाऊंगा। ये मत सोचिएगा कि हमें केवल nationalism समझना है, मैं भारत के इतिहास से भी जोड़ूंगा, मैं वर्ल्ड हिस्ट्री से भी जोड़ूंगा, और इस ये जो nationalism वाला जो पॉइंट है आज जो हम पढ़ रहे हैं पूरा का पूरा, इसको मैं धीरे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आज आप बच्चे सोचोगे कि ये क्या पढ़ रहे हैं हम, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं, लेकिन जब हम unification of Italy, unification of Germany, उसके बाद वर्ल्ड वॉर्स जब पढ़ेंगे, फिर उसके बाद जो रीऑर्गेनाइज किया गया है यूरोपियन राज्यों को, बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए समझना इन्हीं सब चीज़ों को, क्योंकि हम वहां देखेंगे कि किस किस कल्चर के आधार पर किस किस राज्य को जो है वो रीऑर्गेनाइज किया गया। कल्चर का मतलब भाषा के आधार पर, और अन्य बहुत सारे फैक्टर्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे सामने, Nationalism is further oriented towards developing and maintaining a national identity based on shared characteristics such as culture, language, race, religion, political goals or a belief in common ancestry. तो ये चीज मैंने आपको एस्टेब्लिश करी है, ठीक है। nationalism क्या चाहता है कि डेवलप और मेंटेन हो एक नेशनल आइडेंटिटी। भारत की सरकार ने, भारत जब एक नया nation के रूप में उभरा 47 में, उसके बाद जो शुरुआती भारतीय सरकार है ना, उसके ऊपर प्रेशर यह था कि Bharat should remain a nation and should develop as a nation. Bharat एक पूरे राष्ट्र के रूप में डेवलप होना चाहिए, यानी कि ऐसा ना हो कि दक्षिण भारत या हैदराबाद या मराठ-, महाराष्ट्र अपने आप को या गुजरात अपने आप को डेवलप कर ले और बाकी अन्य एरिया जो है वो पीछे रह जाएं। यानी जो, यानी बंगाल जो कोस्टल रीजन है, जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड, जहां पर बिजनेसेस हैं, केवल वही डेवलप ना हो जाए, Bharat as a nation develop हो। सो एक नेश-, एक नेशनैलिटी मेंटेन करना और फिर उसे डेवलप करना जो है वो शुरुआती भारतीय सरकार के ऊपर प्रेशर था इस चीज का।
ठीक है, तो इस हिसाब से उन्होंने एक शेयर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स पूरे भारत को प्रोवाइड करी। ठीक है, इसीलिए धीरे धीरे पूरे भारत में भावनाएँ फैली कि हम, बहुत सारे लोकगीत फैले कि सब हम सब भारतीय हैं, ठीक है, अपनी मंजिल सब एक है। ठीक है, ये गाना सुना होगा, स्कूलों में गाया जाता था। ये सब क्यों? ताकि वो nationalism की भावना प्रिवेल करे, मेंटेन रहे, डेवलप हो लोगों के अंदर। ठीक है, क्योंकि जो बहुत मुश्किल से पटेल साहब ने, मेनन साहब ने बहुत मुश्किल से देश को जो बांधा था वो बिखर ना जाए, इसीलिए लोगों के अंदर ये नेशनल आइडेंटिटी डालना बहुत ज़रूरी था। और ये धीरे धीरे over the period generation to generation डलती गई। और आज हमें, आज अब कहीं भी भारत में पूछेंगे किसी से भी तो वो ये नहीं कहेगा कि मैं इस पर्टिकुलर, वो ये तो कहेगा ही डेफिनेटली कि मैं इस पर्टिकुलर राज्य का हूँ, लेकिन वो ये डेफिनेटली एक्नॉलेज करेगा कि मैं भारत का हूँ। ऐसा आपको आज भारत में कोई नहीं बोलता हुआ मिलेगा कि नहीं मैं भारत का निवासी नहीं हूँ, हाँ मैं भारत का हूँ। लेकिन अगर आप 1947 के बाद 1950s के डेकेड में आएँगे तो बहुत सारी पॉलिटिकल शक्तियाँ ओपनली ये बोलती हुई नजर आएँगी आपको कि हम भारत का हिस्सा नहीं है। हैदराबाद, जूनागढ़, कश्मीर हमारे सामने एग्जाम्पल है, इन्होंने क्लियरली कहा कि हम भारत का हिस्सा नहीं है। और ये तो प्रोमिनेंट एग्जाम्पल्स हैं, छोटी-छोटी बहुत सारी ऐसी रियासतें हैं जिन्होंने कहा काफी लंबे समय तक आज़ादी के बाद वो कहते भी रहे, भले ही उन्हें ज़बरदस्ती माननी पड़ी बात भारतीय संघ की, यूनियन सरकार की, लेकिन वो काफ़ी समय तक कहते रहे कि हम जो है वो भारत का हिस्सा नहीं है। लेकिन देखिए जो एनफोर्स की गई नेशनैलिटी उनके ऊपर, आज उसका कलेक्टिव असर, लॉन्ग टर्म असर देखिए क्या है। आज असर यह है कि आप भारत में कहीं भी जाएँगे तो लोग कंफर्टेबली कहते हैं, हाँ हम प्राउडली कहते हैं कि हम भारत के जो है वो निवासी हैं। वही सब रीजन, वही सभी रीजन जो पहले ओपनली नेग्लेक्ट करते थे कि हम भारत का हिस्सा नहीं है, वो अब ओपनली एक्सेप्ट करते हैं, प्राउडली कहते हैं कि हम भारत का हिस्सा हैं। This was their strategy. ये नेशनैलिटी की एक शेयर्ड कैरेक्टरिस्टिक, एक नेशनैलिटी की जो कल्चरल एक सेंटिमेंट है वो शुरू में जो फैलाया गया, जो कि क्या था, culture, language, race, religion, political goals, belief in common ancestry, ये सारी जो चीज़ें हैं ये धीरे धीरे हमारे करिकुलम में डाली गई और एक जो है वो कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस की जो सेंटिमेंट है वो डाली गई। अब इसी चीज़ को यूरोप में लेकर आते हैं, जो भारत में हमने समझा ना, यही चीज़ अब यूरोप में लेकर आते हैं। क्या यूरोप में था ऐसा? यूरोप में कल्चरल कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस है तो आप बोल सकते हैं कि कई जगहों पर हमें नजर आती है, कई जगहों पर नहीं। जिस तरह फ्रेंच और स्पेनिश, ठीक है, फ्रेंच और जर्मन भाषाएँ बिल्कुल जो है वो डिफरेंस है, उनके कल्चर्स में डिफरेंस है, ठीक है, उनकी एथनिसिटीज अलग अलग है, इसलिए दो अलग अलग राष्ट्र डेवलप हुए। सो यहाँ से हमें nationalism की डेफिनेशन हमें अच्छे से समझ आती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, there are three main paradigms for the understanding for understanding the origins and basis of nationalism. ठीक है, अब nationalism कहां से निकल कर आता है, इसको समझने के तीन पैराडिम है। पैराडिम का मतलब क्या होता है? Pattern, right? Pattern of understanding इस पैराडिम। पहला देखिए क्या है, the first known as primordialism और perennialism sees nationalism as a natural phenomena. It holds that although the concept of nationhood may be recent, nations have always existed. ठीक है, सो जो पेरिनियल या पेरिमोडियलिज्म है, ये कहता यह है कि नेशंस भले ही बाद में बने हों, लेकिन बहुत पहले से ये नेशनल सेंटिमेंट एस्टेब्लिश होता है। ठीक है, तो इनका कहने का मतलब यह है कि Britain was a nation from a very earlier time, जो कि हमने मैप्स के माध्यम से देखा भी। They are not entirely wrong. Britain was a nation even when Western Roman Empire fall, there was Britons जो है वो वहां पर मौजूद थे। किंग इंग्लैंड नहीं बना था, किंगडम नहीं बना था, लेकिन ब्रिट्स वहां पर मौजूद हैं, राइट? फ्रैंकिया वहां पर मौजूद है, होली जर्मन एम्पायर डेवलप होता हुआ नजर आया हमें। ठीक है, तो जो पेरिनियलिज्म है वो कह रहा है कि नेशंस पहले से हैं और ये मोनार्कीज को जो है वो सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे। ये जो पहला पैराडिम है आपका पेरिनियलिज्म का, ये मोनार्कीज को सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा। दूसरा पढ़ते हैं, the second paradigm is ethno symbolism, which is complex perspective seeking to explain nationalism by con- contextualizing it throughout history as a dynamic evolutionary phenomena and by further examining the strength of nationalism as a result of nations' subjective ties to national symbols imbued with historical meaning. Ethno-symbol, ethno-symbolicism क्या होता है कि जब भारत का झंडा है, अब भारत के झंडे से हम सब समझते हैं कि हम वहां से हमारी नेशनैलिटी उभरती है ना। भारत का झंडा एक सिंबल है हमारी नेशनैलिटी का, ठीक है। जो लायन कैपिटल है वो सिंबल है हमारी नेशनैलिटी का, ठीक है। भारत माता सिंबल है हमारी नेशनैलिटी का, भले ही वो यूरोपियन आइडियोलॉजी हो, लेकिन ओवर द पीरियड वो सिंबल बना हमारी किसकी, हमारी क्या, नेशनैलिटी का, ठीक है। सो जो इसको कहते हैं एथनो सिंबॉलिसिज्म, कि इस तरह के सिंबल्स जो हैं वो ओवर द पीरियड नेशनैलिटी का सिंबल बन जाते हैं। नेक्स्ट आता है the third and the मो, अच्छा देखिए अब यहां पर ये झंडा, ये लाइन कैपिटल के अलावा लैंग्वेजेस, कल्चर, फूड हैबिट्स, ये सब भी क्या बन सकते हैं, सिंबल्स बन सकते हैं, एथनो सिंबल्स बन सकते हैं किसके, नेशनैलिटी के, ठीक है। सो इसी हिसाब से यूरोप में फ्रेंच भाषा के आधार पर फ्रांस है ना, वहां पर यही है वो एथनो सिंबॉलिसिज्म है। सो जब नेपोलियन ने एक्सपेंड किया और उसने जब मान लीजिए उसने जो है वो, अ, सार्डिनिया के एरिया को कंट्रोल में लिया अपने, या नीदरलैंड्स को कंट्रोल में लिया, तो उसको छोड़ना क्यों पड़ा?
ठीक है, अकॉर्डिंग टू द पेरिनियलिज्म वो तो अब वो उसके कंट्रोल में था, वो nation बन गया था। क्यों? क्योंकि पेरिड-, अ, जो पेरिनियलिज्म है वो मोनार्की को सपोर्ट करता है, लेकिन जो स-, अ, जो एथनो सिंबलिज्म है वो कहता है कि अकॉर्डिंग टू दैट जो एरिया जीता था नेपोलियन ने वो फ्रेंच भाषा नहीं बोलता था, इसीलिए फ्रांस का रीजन वहीं तक ही जुड़ा, वहीं तक ही जो है वो रहना चाहिए जहां तक लोग फ्रेंच भाषा बोलते हैं। ठीक है, सो बेसिकली हो क्या रहा है कि यूरोप में टेरिटरीज जो हैं वो आपस में बांटी जा रही हैं, किसके हिसाब से? एथनिसिटी, कल्चर, इन सारे फंडामेंट्स पे। ठीक है, अब तीसरा आता है, the third and the most dominant paradigm is modernism, which sees nationalism as a recent phenomena that needs the structural conditions of modern society in order to exist. Modernism क्या कहता है कि liberty, fraternity, equality, equal rights, justice, representative government, parliament, ठीक है, ह्यूमन राइट्स, इंडिविजुअलिज्म, ये सारी चीजें होनी चाहिए, तब जाके nation बनता है। सो जो मॉडर्निज्म है वो कह रहा है कि जब ये सारी चीजें फिट होती है ना, एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट होगी, ह्यूमन राइट्स होंगे, इक्वालिटी होगी, जस्टिस होगा, लिबर्टी होगी सबको, तब आप बोलोगे कि ये एक nation है। क्योंकि देखिए कल्चर एक हो इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि वहां पर लिबर्टी भी होगी, इक्वालिटी भी होगी। ठीक है, अब मान लीजिए जो मोनार्की है जो चला आ रहा है, इसका मतलब ये नहीं है ना कि मोनार्की है तो इक्वालिटी है ही नहीं, जो चला आ रहा है। जो पेरेनियलिज्म है वो क्या कह रहे हैं, जो चले आ रहे हैं वो nation है। ठीक है, एथनो सिंबोलिसिज्म क्या कह रहा है, जो भाषा के आधार पर बटे हैं, जो कल्चर के हिसाब से बटे हैं वो nation है। और मॉडर्निज्म क्या कह रहा है, जो एक रिप्रेजेंटेटिव सरकार, एक जो है वो इक्वालिटी, जस्टिस, इन सारे पैराडिम्स को लेकर जो चल रहे हैं वो nation है। तो ये तीन जो है वो पैराडिम्स हैं nation के कि किस तरह का nation होना चाहिए। पहला कह रहा है पेरेनियलिज्म जो चला आ रहा है, जो मोनार्कीज हैं, जो पिछले पुराने जो, अ, किंगडम्स हैं वही नेशंस हैं। दूसरा है एथनो सिंबोलिज्म जो कल्चर्स, एथनिसिटी के हिसाब से बटा है, जो ज्योग्राफिकल रीजन। और तीसरा मॉडर्निज्म क्या कह रहा है, जो मॉडर्न आइडियाज पर एस्टेब्लिश्ड हैं उनको मानेगा ये क्या, nation. ठीक है, नाउ लास्ट पॉइंट देखिएगा, historians use to characterize the modern sense of national political autonomy and self determination from the late eighteen century onwards. So late eighteen century यानी कि 1750 के बाद से हिस्टोरियंस ने कैरेक्टराइज करने लगे मॉडर्न सेंस में नेशंस को। उससे पहले नेशंस जो है वो एथनिक सिंबल्स के आधार पर या पुरानी चली आ रही किंगडम्स के आधार पर नेशंस को जो है वो मतलब एस्टेब्लिश किया गया था। ठीक है, सो मॉडर्निज्म जो है वो प्रेजेंटली लागू है। नेक्स्ट देखिएगा, अब आगे बढ़ते हैं।
अब आता है causes for emergence of nation states. अब ये जो मॉडर्न टाइम्स में ये जो nation states आए हैं, इनके आने का कारण क्या है, इन कारणों को समझते हैं आइए। ठीक है, तो सबसे पहला है हिस्टोरिकल एंड सोशल फैक्टर। ठीक है, ऐतिहासिक और सोशल फैक्टर देखिए क्या है। पहला पॉइंट है people living in same region through a long period of time develop common customs, practices and traditions. These practices along with their values and belief systems form an integral part of their culture or way of life. Culture is way of life, ध्यान रखिएगा, अभी सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा। Most of the time they also share a common language and ethnicity. All these factors together constitute a feeling of belongingness which integrated them somewhere at the psychological level. This psychological integration acquires the form of a nation. इन सारे पॉइंट्स को एक एक करके एक्सप्लेन करता हूं, लेकिन आइए चलते हैं ट्राइबल कल्चर्स में फिर से। ठीक है, सो इंसान ने शुरू में ट्राइबल, ट्राइब, ट्राइब्स बनाकर रहना शुरू किया। ठीक है, भारत में जन बने, जनपद बने, महाजनपद बने। ठीक है, तो शुरू में इंसान ने ट्राइब्स बनाकर रहना शुरू किया। अब ये जो ट्राइब्स है ना, ये धीरे धीरे इन्होंने सोशल कस्टम्स डेवलप कर लिए। और जब सिमिल एक तो एक ज्योग्राफिकल रीजन में जब इंसान ने कृषि करना शुरू कर दिया और परमानेंटली रहना शुरू कर दिया, तो उस ज्योग्राफिकल रीजन की जितनी भी ट्राइब्स थी उन्होंने आपस में एरिया बांट लिया। कुछ समय बाद उन्होंने लड़ना झगड़ना, लड़ना झगड़ना बंद कर दिया और उन्होंने आपस में सोशल जो है वो इंटरेक्शन शुरू कर दिया। सोशल इंटरेक्शन जब शुरू हुआ तो वो चार पांच जो ट्राइब थी उन्होंने आपस में बातचीत करने लगे और उनकी भाषाएं जो हैं वो मिक्स होने लगी, उनके जो कस्टम्स थे वो मिक्स होने लगे। तो हमें एक लार्जर ज्योग्राफिकल एरिया नजर आया जिसमें काफ़ी सारी ट्राइब्स हैं जो एक similar customs, social behaviour, similar जो है वो भाषा जो है वो शेयर करते हैं। ठीक है, अब ये लोग जब धीरे धीरे पीढ़ी दर दर पीढ़ी इनके अंदर ये सोशल कस्टम्स सेट हो गए, ये सोशल कस्टम जो है वो धीरे धीरे जो है वो गहरी छाप छोड़ने लगे। क्यों? इनकी आइडेंटिटी बनने लगे। गहरी छाप का मतलब इनकी आइडेंटिटी बनने लगे। यानी कि मान लीजिए प्लेस ए में रहने वाला व्यक्ति जब प्लेस बी में आया तो वो अपने साथ अपनी भाषा, अपने कल्चर को लेके गया ना, मतलब अपनी आइडेंटिटी को लेकर गया। जब ट्राइब ए का व्यक्ति ट्राइब बी में गया तो वो अपनी भाषा, अपनी कल्चर, अपनी आइडेंटिटी को लेकर गया। तो जब लोगों ने, जब इस तरह के बड़ी ट्राइब्स ने एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करना शुरू किया ना, तब उन्हें महसूस हुआ कि दो अलग-अलग तरह के हमारे क्या हैं, कस्टम्स हैं। ठीक है, तब यहां पर एक साइकोलॉजिकल एक फीलिंग डेवलप हुई कि जो कॉमन लैंग्वेज और कॉमन वे ऑफ लाइफ वाले जो लोग हैं, कल्चर का मतलब क्या होता है, वे ऑफ लाइफ वाले जो लोग हैं, हम सबको मिलकर रहना चाहिए।
और इंसान बेसिकली एक पॉलिटिकल जानवर है, तो लीडर निकल ही आते हैं, ठीक है। तो अगर इतने सारे जो मतलब कॉमन वे ऑफ लाइफ रखने वाले लोग जब मिलकर रहेंगे तो उनमें से जो लीडर उभर कर आएगा या बहुत सारे जो लीडर्स उभर कर आएंगे, वो जो उन सभी कॉमन कल्चर रखने वाले, कॉमन वे ऑफ लाइफ रखने वाले लोगों को जब गवर्न करने लगेंगे तो आपको nation मिल जाएगा, ठीक है। तो यही चीज आपको एंशिएंट टाइम से, एंशिएंट से भी पहले से, ट्राइबल कल्चर से उठा के आनी है। तो देखिएगा, जब लोग डेवलप करते हैं कॉमन कस्टम या प्रैक्टिसेस और ट्रेडिशन, तो शुरुआत में ट्राइब्स ने कॉमन कस्टम, प्रैक्टिसेस और ट्रेडिशन डेवलप करे, उन्होंने एक कल्चर डेवलप कर लिया या वे ऑफ लाइफ, यानी उनके जीने का तरीका बन गया। यानी मान लीजिए यूरोप के क्षेत्र में जहां पर आठ महीने ठंड रहती है, चार महीने का स्प्रिंग आता है, तो वहां पर मांस आहार करना उनके कस्टम का हिस्सा है, ठीक है। वहां पर शराब पीना उनके कस्टम का हिस्सा है क्योंकि ठंड बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। लेकिन उसी तरह अरेबिया के क्षेत्र में जहां पर गर्मी बहुत ज्यादा है, वहां पर शराब पीना उनके कस्टम का हिस्सा नहीं है, क्योंकि शराब पियोगे तो दो घूंट में चक्कर आ जाएगा, इतनी गर्मी है। लेकिन वहां पर अपने पूरे शरीर को ढक के रखना वो उनके कस्टम का हिस्सा है, बुर्का पहनना मेल और फीमेल को, ठीक है। तो ये जो ज्योग्राफिकल रीजन की वजह से जो अलग-अलग कल्चर डेवलप हुए हैं और फिर इनके ऊपर जब गवर्नमेंट्स आ गई हैं तो हमें nation डेवलप होते हुए नजर आए हैं। तो सबसे पहले तो ये हिस्टोरिकल और सोशल फैक्टर है nation डेवलपमेंट में। धीरे-धीरे लोगों में जो फीलिंग ऑफ बिलोंगिंगनेस आया है, अब ये ज्योग्राफिकल फीचर की वजह से भी हो सकता है। जैसे कि ब्रिटेन है, वो मैंने बोला ना मेनलैंड यूरोप से एक अलग आइलैंड है, तो वहां के लोगों, अब जब आइलैंड अलग हो जाता है ना तो कल्चर कैसे फैला है, जमीनी मार्ग से फैला है, ठीक है। जमीनी मार्ग से थोड़ा तेजी से और एफिशिएंटली ज्यादा बेहतर तरीके से फैल रहा होगा, है ना। समुद्री मार्ग से थोड़ा धीरे फैला है कल्चर, इफेक्टिवली नहीं फैला है। तो जो ब्रिटेन के लोग हैं वहां पर एक अलग भाषा, अलग कल्चर डेवलप हुआ है as compare to mainland Europe, ठीक है। भले ही प्रॉक्सिमिटी मतलब करीब है, लेकिन फिर भी एक अलग भाषा और अलग कल्चर डेवलप हुआ। नेक्स्ट देखिएगा, लेकिन है लैटिन डायलेक्ट ही ऑब्वियसली। खैर भाषाओं में आपको मैं आगे ले जाऊंगा, यूरोप की भाषाएं कैसे डेवलप हुई हैं, ठीक है। ग्रीक और जो शुरुआती लैटिन, ठीक, लीनियर ए लीनियर बी जो स्क्रिप्ट्स हैं इसके बारे में मैं आपको आगे धीरे धीरे एक्सप्लेन करूंगा क्या ही, ठीक है। लेकिन यहां पर नेक्स्ट पॉइंट उठाते हैं। So this psychological integration acquires the form of a nation under the influence of a thought process which बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए ये term, under the influence of a thought process which propagated new theories of equality, democracy and recognition of the rights of man and sovereignty of the rights of man, the sovereignty of people replace the king as center of the nation. मैंने बोला इंसान पॉलिटिकल जानवर है, तो शुरुआत में जो ट्राइबल हैं वो ट्राइबल किंग रहे होंगे, वो ट्राइब्स जब जुड़ी तो फ्यूडल लॉर्ड रहे होंगे, फ्यूडल, फ्यूडल्स जब जुड़े, फ्यूडेटरीज जब जुड़ी तो किंगडम के किंग हैं, ठीक है।
तो धीरे धीरे एनलाइटमेंट के आइडियाज ने क्या किया, लोगों में ये भावना डाली कि जो किंग है वो चर्च की मदद से सभी को एक्सप्लॉइट कर रहा है, ये सबको पता चल गया धीरे धीरे, ठीक है। जो मोनार्कीज हैं, जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, वो चर्च की मदद से सबको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, जनता को, आम जनता को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, जो 98% है उसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, ये सबको पता चल गया, ठीक है। तो धीरे धीरे लोगों में एनलाइटमेंट जागा, तो लोगों ने रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट की जब डिमांड करी, तो यही जो नेशंस हैं जो पहले ये हिस्टोरिकल और कल्चरल बैकग्राउंड से डेवलप हुए, ये अब धीरे धीरे जो है वो मॉडर्निज्म, ये जो नेशंस हैं जो हिस्टोरिकल और कल्चरल बैकग्राउंड की वजह से एस्टेब्लिश हुए, अब वो मॉडर्न आइडियाज की वजह से एक न्यू फॉर्म ऑफ nation के रूप में एस्टेब्लिश होंगे, जो कि किंगडम नहीं, जो कि एक किंगडम नहीं होगा बट एक रिप्रेजेंटेटिव पार्लियामेंट के द्वारा जो है वो मतलब गवर्न किए जाएँगे, ठीक है। So no longer was the king the nation और the state, the state had become the people's state, a national state and a fatherland. Statement का मतलब यह है कि किंग जो है वो अब वो nation या स्टेट नहीं है। देखिए मेडाइवल टाइम्स में और मॉडर्न, अर्ली मॉडर्न टाइम्स में भी जब तक नए नेशंस, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट नहीं आई, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज वगैरह नहीं आई, तो जो राज्य है उसका मतलब यह था कि राजा को बचाना है बस। मान लीजिए राज्य में जब खतरा आता था ना, तो राजा अंत में अपनी जान बचाने की सोचता था। सो दैट मीन्स ये पूरा का राज, एक किंगडम का मतलब क्या होता है, जो पूरी की पूरी किंगडम है वो डिजाइंड है एक ही व्यक्ति और उसकी फैमिली को फेवर करने के लिए, या रॉयल ऑर्डर को, जो उसका रॉयल ऑर्डर है उसको फेवर करने के लिए। लेकिन एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट में जनता जो है वो अपना खुद का मालिक होती है, ठीक है। तो किंग ही स्टेट है और किंग ही nation है, इस नोशन की जगह पीपल ही स्टेट है और पीपल ही nation है, ये भावना आई लोगों में। This is modern nationalism. Next देखिएगा last point, state became identified with the nation as a civilization, as civilization became identified with national civilization. अब यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टेट जो है वो राष्ट्र, रा, राष्ट्र के रूप में, राज्य राष्ट्र के रूप में जो है वो nation के रूप में सिंबलाइज हुआ, यानी कि भारतीय सरकार और भारत, भारत एज अ राष्ट्र दो अलग-अलग चीजें हैं, लेकिन भारतीय सरकार भारत एज अ राष्ट्र के रूप में नजर आती है। भारत राष्ट्र कौन है? इस जनता से बना है भारत राष्ट्र, और भारतीय सरकार भारत राष्ट्र को गवर्न कर रही है, लेकिन भारतीय सरकार भारत राष्ट्र को सिंबलाइज करती है डेफिनेटली।
ठीक है, और यहीं से निकल कर आती है नेशनल सिविलाइजेशन। ठीक है, यहाँ से नेशनल सिविलाइजेशन की भावना आती है। मैंने बोला ना, नेशनल सिविलाइजेशन एक ऐसी कलेक्टिव भावना है जिससे लोगों के अंदर जो है वो एक कलेक्टिव आइडेंटिटी की भावना आती है। लाइक मान लीजिए भारत में जो नेशनल म्यूजियम्स होंगे, वहाँ पर भारत के अलग-अलग क्षेत्रों से उठाकर लाई हुई जो हिस्टोरिकल आर्टिफैक्ट्स हैं उनको डिस्प्ले किया जाएगा, जिससे ये पता चलेगा कि इंडिया में ये सब चीज़ें हैं। तो कोई अगर बाहर से आके देखता है तो भारत के, भारत को डिफाइन करेगा वो नेशनल म्यूजियम। सिमिलरली यूरोप के अगर किसी देश का नेशनल म्यूजियम है तो वहाँ पर जाके जो भी आप चीज़ें देखेंगे वो यूरोप के कल्चर को डिफाइन करेगा उस पर्टिकुलर कंट्री के। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने अभी आपको बताई कि राज्य और राष्ट्र में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। राज्य सरकार है, सरकार गवर्न कर रही है किसे? राष्ट्र को। राष्ट्र किससे बना है? लोगों से। ठीक है, लोग कैसे? जो शेयर करते हैं एक कॉमन एंसेस्ट्री, जो शेयर करते हैं एक कॉमन हिस्ट्री, जो शेयर करते हैं एक कॉमन कल्चरल बैकग्राउंड। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ देखते हैं पॉलिटिकल फैक्टर्स क्या हैं। Nation बनाने के पीछे पॉलिटिकल फैक्टर देखिए क्या है, desire for power of autonomy. अंग्रेजों ने भारत को पूरा, पूरे भारतीय उपमहाद्वीप को कंसोलिडेट क्यों किया? क्योंकि वो ऑटोनॉमी चाहते थे पूरे भारत पर। Wars and external threats have a powerful effect on the strengthening of nationalism because people realize in a profound manner that they are under the threat, that therefore they need to consolidate themselves and organize their resources under one umbrella, one umbrella authority, so that they can withstand the threat or belligerence of the other. Thus the increased, thus with increased external threats, the state's extractive capacities also increases. देखिए सिंपल सी बात है, पॉलिटिकल मोटिव्स क्या हो सकते हैं nation बनाने के पीछे? तो सबसे पहला तो ऑटोनॉमी चाहिए। ठीक है, किसी, किसी गवर्नमेंट अथॉरिटी को ऑटोनॉमी चाहिए तो वो nation एस्टेब्लिश, अगर कोई nation है, मान लीजिए कि एक X Y Z geographical geographical region है जिसमें बहुत सारी फ्यूडेटरीज हैं, ठीक है, और उस सभी फ्यूडेटरीज को जोड़कर nation बनाने के पीछे किसी का पॉलिटिकल मोटिव क्या हो सकता है कि वो उस पूरी फ्यूडेटरी को क्या करना चाहता है, कंट्रोल करना चाहता है, वहाँ पर अपना, अपनी गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करना चाहता है। हो सकता है उसके पीछे उसके सोशल या इकोनॉमिक रिलीजियस काफ़ी सारे जो है वो मोटिव्स हों। जैसे अंग्रेजों क्या था, भारत को कॉलोनाइज करने के पीछे उनका सोशल, उनका सबसे पहले तो इकोनॉमिक, फिर उसके बाद पॉलिटिकल मोटिव था, फिर रिलीजियस मोटिव भी था। ठीक है, वो क्रिश्चियनिटी को तो बढ़ाना ही चाहते थे, उसके अलावा इकोनॉमिक गेन था सबसे पहले तो कॉलन, कॉलन, मतलब कॉलोनी भारत में वो एस्टेब्लिश कर रहे थे, उनके पीछे वो इकोनॉमिक गेन चाहते थे, राइट। उनकी जो मर्केंटाइल पॉलिसी थी उसके तहत कॉलोनाइज करना बहुत जरूरी था भारत को।
सो भारत को एज अ nation के रूप में एस्टेब्लिश करना अंग्रेजों के लिए एक पॉलिटिकल मोटिव था। लेकिन दूसरा पॉलिटिकल कारण एक और हो सकता है कि एक किसी ज्योग्राफिक, एक किसी फ्यूडेटरीज को एक साथ जोड़ देना, जो कि 1815 में वियना की कॉन्फ्रेंस में ट्रीटी ऑफ वियना में हुआ। 39 जो जर्मन फ्यूडेटरीज है उनको जोड़कर जर्मन कन्फेडरेसी बना दी गई, ताकि फ्रांस और उस जैसी और जो शक्तियाँ जो भी उभर सकती हैं, हो सकता है हंगरी उभर जाए, हो सकता है कि इटली जो है वो कुछ समय बाद अपने आप को यूनिफाई करके एक्सपेंड करना शुरू कर दे, तो यूरोप में कोई भी एक्सटर्नल थ्रेट ना रह जाए। तो एक्सटर्नल थ्रेट के प्रति आपने सिमिलर कल्चरल वाले, सिमिलर कल्चर वाला जितना भी रीजन है, जितना भी पॉलिटिकल जो भी एंटिटीज है, उनको जोड़कर एक nation बना दिया। ठीक है, तो एक ये पॉलिटिकल मोटिव भी हो सकता है towards defending oneself against the external threat, और let's say organise their resources under one umbrella authority. ठीक है, so next point, this is the these are the political factors. उसके अलावा देखिए economic factors are really very important. मैंने आपको हमेशा से बोला है इकोनॉमी, इकोनॉमिक फैक्टर को बहुत इंपॉर्टेंस देना शुरू कीजिए। पहला पॉइंट देखिए, concern for standard of living और monetary gains promoted the development of an industrial economy capable of self-sustaining, a central supreme authority capable of maintaining the authority and unity, and a centralized language understood by a community of people is the very first factor, very first economic factor towards making of a nation. देखिए, when industrial revolution hit the shore of Europe, right? Europe में जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, सो यूरोप में हड़कंप मचा हुआ था। यूरोप में खींचतान चल रही थी मोनार्कीज, कंजर्वेटिव्स, लिबरल्स और रेडिकल्स के बीच में। ठीक है, यानी कि यूरोप में मर्चेंट्स जो है वो या मोनार्कीज चाहती थी हमारा शासन रहे, मर्चेंट्स जो मिडिल क्लास मर्चेंट्स थे वो चाहते थे रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट आए, और रेडिकल चाहते थे ऑल आउट रेवोल्यूशन। ठीक है, रेडिकल चेंज आ जाए तुरंत, जो है फ्रेंच रेवोल्यूशन जैसा कुछ फिर से माहौल आए। ठीक है, सो ऐसे में जब रेवोल्यूशन, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई और जब मुनाफा होना शुरू हुआ, मतलब लोग इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से मतलब एक बहुत सीरियस तरीके का मुनाफा हुआ जब यूरोप के, यूरोप के मर्चेंट्स को, तब उन्हें समझ आया कि नहीं, हमें nation बनाने पड़ेंगे जल्द से जल्द, हमें स्ट्रांग नेशंस बनाने पड़ेंगे, यूरोप में एक बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा ताकि वो आपस में लड़े ना। और वो स्ट्रांग नेशंस क्यों बनाने पड़ेंगे, देखिए सबसे पहले तो concern for standard of living और मॉनेटरी गेन्स।
मॉनेटरी गेन्स बना रहे और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग डेवलप हो। मैंने ब्रिटेन की बात नहीं करी, मैं मेनलैंड यूरोप की बात कर रहा हूं, मैं ब्रिटेन की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि ब्रिटेन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने से पहले ही एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में एंटर कर चुका था। ठीक है, ब्रिटेन में वो माहौल पहले डेवलप हो गया था, ब्रिटेन वाज अहेड, इसीलिए ब्रिटेन सबसे पहले बड़े ज्योग्राफिकल एरिया को कॉलोनाइज करने में कामयाब रहा, इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल एरिया को कॉलोनाइज करने में ब्रिटेन पहले कामयाब रहा। तो ब्रिटेन पे मैं ऑलरेडी बहुत कुछ बोल चुका हूँ, बोल चुका हूँ। आज हम मेनलैंड यूरोप के बारे में देख रहे हैं, ठीक है। सो मेनलैंड यूरोप के जो देश हैं उस समय के, देखिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हिट करने से पहले मैप देखिए, याद कीजिए, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से हिट करने, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के हिट करने से पहले या फ्रेंच रेवोल्यूशन और नेपोलियन से पहले, ठीक है, नेपोलियन जो नेपोलियनिक वॉर्स हैं उससे पहले का जो मैप है, ठीक है, that means Spain, Portugal, France, German Confederacy, Italian Confederacy, ये इटालियन भाषा बोलने वाले जितने भी हैं, नेपल्स हैं, पेपल लैंड है, ठीक है, सिसिली, सार्डिनिया, ये सब जो है, वेनिस, जेनोवा वगैरह। उसके अलावा हैप्सबर्ग है, हंगरी, ऑस्ट्रिया, ठीक है, लुथियानिया, पोलैंड, ऑस्ट्रियन, नीदरलैंड्स है हमारे पास। उसके अलावा प्रूशिया भी है और रशिया भी है, और ऊपर नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क तो है, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, फिनलैंड, ये चार देश तो हैं ही। तो ये माहौल था उस समय यूरोप में। अब ऐसे में देखिए इस सेंटेंस को फिर से पढ़िए, concern for standard of living और monetary gains promoted the development of an industrial economy. Monetary gains के लिए इंडस्ट्रियल इकोनॉमी आई पहले, समझ गए हम। Capable of self sustaining a central supreme. अब उस इंडस्ट्रियल इकोनॉमी की वजह से इकोनॉमिक बूम जो आया, तो अब राष्ट्रों में ऑर्डर मेंटेन करने के लिए सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी एस्टेब्लिश करने की होड़ बढ़ गई, क्योंकि जो ऑलरेडी फ्यूडल जो देश है वो और छोटे-छोटे टुकड़ों में ना टूट जाए, क्योंकि सभी मर्चेंट्स को जब रास्ता दिख गया हम सभी पैसा कमा सकते हैं, तो अब एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी एस्टेब्लिश करने की जल्दी आने लगी। यहां से भी हमें nation डेवलप होते हुए नजर आते हैं, ठीक है। सो एक इकोनॉमिक कारण यह भी है कि एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी जल्द से जल्द एस्टेब्लिश की जाए, ताकि ऐसा ना हो जो ऑलरेडी फ्यूडल जो र-, जो भी छोटे-छोटे स्टेट्स हैं, जो भी फ्यूडेटरीज हैं, वो और छोटे टुकड़ों में ना टूट जाए। इसलिए अभी सेंट्रल अथॉरिटीज यूरोप में होना बहुत जरूरी है। Central supreme authority capable of maintaining the authority and unity and a centralised language understood by community of people. यानी अब एक सेंट्रल अथॉरिटी, गवर्नमेंट अथॉरिटी भी होनी चाहिए और एक सेंट्रलाइज्ड लैंग्वेज होनी चाहिए। यानी जर्मन राष्ट्र बनेगा जर्मन भाषा के आधार पर, फ्रेंच बना, फ्रांस बना है फ्रेंच भाषा के आधार पर, सेंट्रलाइज्ड लैंग्वेज भी होनी चाहिए जो वहां के सभी लोगों को समझ भी आए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, मॉडर्निस्ट थियरिस्ट Note that this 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 is only possible in modern societies as traditional societies typically lack these prerequisites for nationalism. देखिए प्री रिक्विजिटीज का मतलब जो पहले से मौजूद होनी चाहिए, पहले से जिनकी डिमांड है। क्या चीज? एक सेंट्रलाइज्ड लैंग्वेज और एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी। तो सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी जो है क्या है, एक, एक मॉडर्न पॉलिटी का एक क्या है, एक कैरेक्टरिस्टिक आप मान के चल सकते हैं। क्यों? क्योंकि मेडिवल एजेस की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, फ्यूडेशन, फ्यूडेटरी या फ्यूडल सिस्टम जो है वो मेडाइवल एजेस की कैरेक्टरिस्टिक है। मॉडर्न एजेस की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, सेंट्रल अथॉरिटीज। तो सेंट्रल अथॉरिटीज आपको मॉडर्न टाइम्स में ही नजर आएगी। इसीलिए जब हम मॉडर्न टाइम्स को स्टडी करते हैं तो वहां पर हमें ऐसे नेशंस डेवलप होते हुए नजर आते हैं जिनमें एक सेंट्रल अथॉरिटी मौजूद थी। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the lack of modern self sustainable economy. बहुत ध्यान से समझिए, मैंने बोला ना कि जो सेंट्रल अथॉरिटी की डिमांड है लेकिन वो है नहीं। क्यों? क्योंकि मेनलैंड यूरोप मेडाइवल से मॉडर्न में एंटर कर रहा है। मेनलैंड यूरोप इसलिए बोल रहा हूं, मैं यूके को अलग लेके चल रहा हूं, वहां पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया, वहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की हो गई, वो सेंट्रलाइज कर चुके हैं अपने आप को। मेनलैंड यूरोप में अभी सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी नहीं है। So the they lack a modern self sustainable economy, क्योंकि वहां पर सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटीज नहीं है, ठीक है। और मॉडर्न सेल्फ सस्टेनेबल इकोनॉमी के लिए क्या चाहिए? Centralised authority with common language. Have divided authorities and use multiple languages, resulting in many groups being unable to communicate with each other. समझे? मॉडर्न सस्टेनिंग इकोनॉमी क्यों नहीं है? क्योंकि डिवाइडेड अथॉरिटी है, सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी, सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी नहीं है। सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी क्यों नहीं है? क्योंकि मल्टीपल लैंग्वेजेस बोलते हैं, बहुत सारे भाषाएं बोलते हैं, ठीक है। प्रूशिया, वहां पर पोलिश भाषा, ठीक है, वहां पर हो सकता है बाल्टिक भाषाएं बोली जा रही है प्रूशिया के रीजन में, ठीक है। जो होली रोमन लैंड है वहां पर जर्मन, जर्मन के अलग अलग डायलेक्ट्स बोले जा रहे हैं। इटली, इटली का जो पेनिनसुला है उसमें जो नॉर्दर्न पार्ट है वो अलग तरह की इटालियन बोलता है और सदर्न पार्ट अलग तरह की इटालियन बोलता है। सिसिली में एक अलग तरह की इटालियन डेवलप हुई है, ठीक है। फ्रांस में भी अलग अलग फ्रेंच डायलेक्ट्स मौजूद हैं। तो ये जो कम्युनिकेशन गैप है इसकी वजह से एक मॉडर्न सेल्फ सस्टेनेबल इकोनॉमी नहीं बन सकती, क्योंकि एक मॉडर्न सेल्फ सस्टेनेबल इकोनॉमी के लिए एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी की जरूरत है और एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी के लिए एक कॉमन लैंग्वेज की जरूरत है। इसीलिए भारत का जो सेंटर है वो अंग्रेजी भाषा को इस्तेमाल करता है, ठीक है, प्रोमिनेंटली, राइट, अंग्रेजी भाषा को इस्तेमाल करता है क्योंकि अंग्रेजी जो है वो एक कॉमन भाषा है पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में।
समझ आया इंग्लिश भाषा का इंपॉर्टेंस क्या है? इसका मतलब ये नहीं है कि कोई और भाषा कम है या ज्यादा है, लेकिन पूरे भारतीय उपमहाद्वीप को एक करने के पीछे अंग्रेजी भाषा का भी कुछ रोल है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल बन सकता है मेंस के, मेंस के हिसाब से, या जनरली भी आपको पता होना चाहिए, ऐसे भी आ सकता है इस पर लिखना है कि अंग्रेजी भाषा की क्या इंपॉर्टेंस है। ठीक है, तो यहाँ पर आप nationalism के पॉइंट्स को उठाएँगे, ठीक है, कि किस तरह कल्चर के आधार पर नेशन बिल्डिंग की जाती है, किस तरह एक सेल्फ, एक मॉडर्न सेल्फ सस्टेनेबल इकॉनमी के लिए एक सेंट्रलाइज्ड, एक सेंट्रल सुप्रीम अथॉरिटी की जरूरत होती है, जिसके लिए एक सेंट्रलाइज्ड लैंग्वेज की जरूरत होती है जो कि अंडरस्टैंड की जाए मैक्सिमम पॉपुलेशन के लिए, इसलिए अंग्रेजी भाषा। उसके अलावा ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी भाषा में कुछ खास है, खास बात यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जानते हैं उसे या जान सकते हैं, मतलब ऐसा सिस्टम अवेलेबल है। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट पॉइंट आता है। अच्छा एक बार ये पॉइंट फिर से देख लीजिए, they lack a modern self sustainable economy, have divided authorities and use multiple languages, resulting in many groups, groups being unable to communicate with each other. Next point देखिएगा, the industrial revolution in Europe during nineteen century increased the national competition in the economic sphere and brought the nation states in conflict with each other for the acquisition of colonies. Industrial revolution बढ़ा, जो डिमांड बढ़ी हुई थी उसके लिए सप्लाई बढ़ी, सप्लाई बढ़ी तो यूरोप में सरप्लस हो गया। अब यूरोप में सभी प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो सभी जितनी भी, जितनी भी बड़ी पॉलिटिकल शक्तियाँ थी उन्होंने सोचा अपना अपना ज्योग्राफिकल लैंड जो है वो बाँध लेते हैं, नेशंस बना लेते हैं। अब ये सभी यूरोप जो है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं तो आपस में तो कोई नहीं बेचेगा। दैट मीन्स अब कॉलोनीज एक्वायर करने की होड़ शुरू हुई। तो अब सभी जो है वो पहले जो ब्रिटेन कॉलोनीज एस्टेब्लिश कर रहा था, ब्रिटेन से छीनने लगे कॉलोनीज, फ्रांस से कॉलोनी, फ्रांस और ब्रिटेन आपस में कॉलोनीज छीनने लगा, स्पेन पुर्तगाल में कॉलोनी छीनने की जो है वो होड़ हुई, अफ्रीका को कॉलोनाइज करने की होड़ बनी। ठीक है, तो जैसे जैसे सरप्लस इंक्रीज हुआ है यूरोप में, कॉलोनाइजेशन भी बढ़ा है, और जैसे जैसे कॉलोनाइजेशन बढ़ा है तो बेसिकली हो क्या रहा है, हम ऐसे कहते हैं ना कि ब्रिटेन की कॉलोनी, फ्रांस की कॉलोनी, नीदरलैंड्स की कॉलोनी, डच की, German, Swiss colonies. So basically है क्या ये नेशनल आइडेंटिटी तो है ना, ये nationalism ही तो इंक्रीज हो रहा है ना। Nationalism इंक्रीज होने का मतलब क्या है कि nation की भावना पहले क्या था, देखिए मेनलैंड यूरोप में स्विट्जरलैंड या मेनलैंड यूरोप में German was a language, and German it is not even a geographical expression, it was a language spread through a geographical patch, right. लेकिन धीरे धीरे जर्मन के जर, जर्मन के जब यूनिफिकेशन हुआ जर्मनी का, तो वो एक जो है वो पॉलिटिकल अथॉरिटी के रूप में उभरा। जर्मनी की बात छोड़ दीजिए, फ्रांस की बात कीजिए, ठीक है। फ्रांस जो है वो भले ही शुरुआत में किंगडम रही हो, तो जो फ्रैंकिया या फ्रेंच जो किंगडम्स हैं उन्होंने एक ज्योग्राफिकल रीजन एक्वायर किया। क्यों?
क्योंकि एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी की जरूरत थी इस नई मॉडर्न इकोनॉमी के साथ कोप करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। With the underpinning of the industrial revolution the miseries of workers also increased. तो वर्कर्स की मिजरीज पर मैंने एक पूरा जो है वो टॉपिक आपको एक्सप्लेन किया है। ठीक है, as a result the workers had to unite under the trade unions and bargain for their rights. So there were an urgent need for an authority in which they had their representations, and such an authority would not only enact laws which will accommodate the interest of the workers but also could legitimately enforce them against the detriment, uh, detri-, detriment of the workers. देखिए, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन बढ़ा, मर्चेंट्स कैपिटलिस्ट लोगों ने मजदूरों की कमर पर खड़े होकर जो है वो अपने बिजनेसेस को एस्टेब्लिश किया, लेकिन धीरे-धीरे मजदूरों ने अपने राइट्स को पहचाना और ट्रेड यूनियंस एस्टेब्लिश हुई। अब ये जो ट्रेड यूनियंस है, they called for representate, representation for themselves as well as a representative government. ठीक है, सो धीरे-धीरे देखिए एनलाइटमेंट पहले, अब वापस ले जाते हैं ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज पे। एनलाइटमेंट सबसे पहले नोबल क्लास में आया, एरिस्टोक्रेटिक क्लास में आया, वहां पर मर्चेंट क्लास बनी, उन्होंने साथ दिया किसका, वो कंजर्वेटिव्स के रूप में उभरे कि उन्हें, क्योंकि उन्होंने मोनार्कीज का साथ दिया। लेकिन एनलाइटमेंट आया ना, तभी तो उन्होंने ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज करी, तभी तो वो मर्चेंट्स के रूप में एस्टेब्लिश हुए। फिर धीरे-धीरे एनलाइटमेंट उनसे नीचे जो, अ, फाइनेंशियली उनसे जो नीचे तबका था सोसाइटी का, उनमें आया। ठीक है, फिर वो एक नए जो है वो लिबरल्स के रूप में उभरे और वो कन-, वो जो है वो अपने लिए पार्लियामेंट चाहते थे। ठीक है, वहां पर हमें कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज एस्टेब्लिश होती हुई नजर आई। फिर जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन मेनलैंड यूरोप में हिट हुआ तो अब एनलाइटमेंट जो है वो लेबर्स में आया। देख रहे हैं, step by step enlightenment society के नीचे तबके तक पहुंच रहा है। तो रेनेसांस जो पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में एनलाइटमेंट का समय आया था, बीसवीं शताब्दी उन्नीसवीं शताब्दी तक आते आते वो समाज के लेबर यानी जो पीजेंट्री है समाज का जो बिल्कुल बेस है, 98% जो है समाज का, यहां तक पहुंच सका। और जब ये पीजेंट्स और ये जो लेबर्स हैं ये जब एनलाइटन हुए तो इन्होंने ट्रेड यूनियंस की डिमांड करी कि हड़ताल करेंगे जब तक हमें रिप्रेजेंटेशन नहीं तब तक काम नहीं। यहां पर लेबर पार्टीज हमें एस्टेब्लिश होती हुई नजर आई और यहां पर हमें धीरे-धीरे मॉडर्न पॉलिटिक्स जो है वो डेवलप होती हुई नजर आई है। तो यहां हमें यह समझना है कि किस तरह रेनेसांस के एनलाइटमेंट के आइडियाज एरिस्टोक्रेटिक क्लास से लेकर लेबर क्लास तक धीरे-धीरे फैले हैं।
ठीक है, and it took a good 400 years for that, right. Next point देखिएगा, अब हम कुछ चिंतकों की बात करते हैं। सो कार्ल मार्क्स, देखिए कार्ल मार्क्स के ऊपर वैसे एक अलग से टॉपिक लूंगा, डिटेल में समझाऊंगा, लेकिन यहां पर कार्ल मार्क्स का थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं, ठीक है। और फ्रेडरिक की भी बात करेंगे अब आगे हम, है ना, फ्रेडरिक एंजल्स की भी। Karl Marx in his writings talks about the transitions to communism from capitalism. देखिए मर्केंटाइल पॉलिसी से कैपिटलिज्म धीरे धीरे उभर आया। वैसे मर्केंटाइल पॉलिसी का ही एक थोड़ा सा मॉडिफाइड फॉर्म कह लीजिए कैपिटलिज्म है। वैसे कैपिटलिज्म का मतलब क्या है? बिल्कुल मतलब सिंपल है कैपिटलिज्म का कि जब, जब आप, जब ट्रेड करने का सोल पर्पस मुनाफा कमाना हो जाए ना, यानी कम से कम इनपुट में ज्यादा से ज्यादा आउटपुट निकालने की जब मेंटेलिटी पूरे इकोनॉमिक स्फीयर में चली जाती है, उसको कहते हैं कैपिटलिस्ट इकोनॉमी। और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी एस्टेब्लिश करने के लिए एक स्पेसिफिक तरीके का सोशल ऑर्डर, एक स्पेसिफिक तरीके का पॉलिटिकल ऑर्डर चाहिए होता है। कैपिटलिस्ट, कैपिटलिज्म के बारे में एक अलग से टॉपिक लूंगा, डिटेल में समझेंगे। लेकिन कार्ल मार्क्स ने कहा कि ये जो कैपिटलिज्म है ना, इसकी जगह कम्युनिज्म होना चाहिए। कम्युनिज्म का मतलब क्या है? कम्युनिज्म आता है कॉमन वर्ड से। कॉमन का मतलब है, कॉमन का मतलब ये बना यहां पर कि सभी के लिए, यानी जो रिसोर्सेज हैं वो किसके लिए होने चाहिए? वो केवल वेल्दी 2% के लिए नहीं होने चाहिए। वो जो रिसोर्सेज हैं, जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज का यूज करके जो वेल्दी 2% है, कैपिटलिस्ट जो है वो पूरी दुनिया के सभी रिसोर्सेज को चूज कर केवल अपनी जो है वो अपनी तरफ सारा उन्होंने कैश और जितना भी कैपिटल है उसका इन्फ्लक्स बढ़ाया हुआ है, वो सभी जनता को पहुंचे, कॉमन लोगों को आए। यानी जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज ये धरती हमें दे रही है उसका फायदा सभी लोगों तक पहुंचना चाहिए, यह है कम्युनिज्म। ऐसा ही यही सेम बात कही किसने? Karl Marx. अब ये अचीव करने के लिए, जैसे कैपिटलिज्म अचीव करने के लिए एक स्पेसिफिक सोशल ऑर्डर, एक स्पेसिफिक पॉलिटिकल ऑर्डर चाहिए, उसी तरह कम्युनिज्म अप्रोच कर, कम्युनिज्म तक पहुंचने के लिए एक स्पेसिफिक सोशल ऑर्डर, एक स्पेसिफिक पॉलिटिकल ऑर्डर चाहिए। ठीक है, देखिए Karl Marx in his writings talks about the transitions to communism from capitalism, but in the intermittent period of such transition also talks, talks about the dictatorship of the proletariat, that is, the state apparatus should be controlled by a majority proletariat, and such control of coercive state apparatus could bring about a transition against the determinant of the workers. Karl Marx कहते हैं ये कैपिटलिज्म से कम्युनिज्म में कन्वर्जन होगा जब प्रोलेटरेट यानी जो लेबर्स है, जो नी, जो सबाल्टर्न है, जो निचला तबका है, वो रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट के तहत अपने आप को एज अ डिक्टेटर एस्टेब्लिश करेगा, यानी वो जबरदस्ती इंपोज करेगा कम्युनिज्म को। तो कम्युनिज्म कहने का मतलब कि खाली बैठ के नहीं आएगी या समय के साथ धीरे धीरे नहीं आएगा, कम्युनिज्म जबरदस्ती डिक्टेट करना पड़ेगा। एक बार कम्युनिज्म डिक्टेट हो जाए फिर उसके बाद हालात सुधर जाएँगे। यानी कि यहाँ पर कार्ल मार्क्स का थोड़ा सा रवैया वायलेंट होता हुआ नजर आएगा हमें। वैसे कार्ल मार्क्स की इन्हीं आइडियोलॉजीज को डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा, कम्युनिज्म सोशलिज्म आपको समझाऊंगा मैं, बहुत सुंदर टॉपिक्स हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से, क्योंकि ये लाइन से पढ़ाऊंगा कैपिटलिज्म क्या है, क्योंकि आज हम nationalism समझ रहे हैं, है ना, आज क्या समझ रहे हैं हम nationalism. इसके बाद हम कम्युनिज्म भी समझेंगे, हम कैपिटलिज्म भी समझेंगे, हम कम्युनलिज्म भी समझेंगे, ठीक है, हम सोशलिज्म भी समझेंगे क्या है, हम भारत को एज ए रिपब्लिक, फिर हम जब भारत को आज़ादी के बाद हम पोस्ट इंडिपेंडेंस जब हम उठाएंगे ना, और हम फिर देखेंगे जब भारत एक, एक सोवरेन सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, तब समझेंगे कि Bharat sovereign socialist democratic republic क्यों है, कम्युनिस्ट सरकार जो है वो कम्युनिस्ट जो है वो क्यों नहीं है भारत, और चाइना कम्युनिस्ट क्यों है, रशिया ने क्यों कम्युनिज्म और सोशलिज्म के बीच में जगल करते रहे अपने आप को, और कहां पर कार्ल मार्क्स के पॉइंट सही हैं, कहां पर गलत है। एक तो पहली चीज यही गलत है कि डिक्टेटरशिप की बात कर रहे हैं, dictatorship of any form is not ideal, right, नहीं रहती, क्योंकि जहां पर डिक्टेटरशिप होगी, चाइना में देख लीजिए, चाइना में यही फॉलो किया गया कि डिक्टेटरशिप लाएंगे और वो डिक्टेटरशिप ही है वो तब से, है ना। ये जो कार्ल मार्क्स का ये पॉइंट है ना कि पहले डिक्टेटरशिप हो प्रोलेटरेट की और फिर वो इंपोज करे कम्युनिज्म को और धीरे धीरे कम्युनिज्म आ जाए और फिर डिक्टेटरशिप हट जाए। Dictatorship should be transitionary between capitalism and communism, right, but China is still a dictatorship, मतलब कह सकते हो आप एक मोटे तौर पे, या कहा गया है, है या नहीं है। देखिए मैंने बहुत गलत किया कि अभी स्टेटमेंट दे दी, मैं इस सवाल को रखना चाहिए मुझे, राइट। सो मैं रिफ्रेज करता हूं अपने आप को, डिक्टेटरशिप है या नहीं है, या किस तरह का गवर्नमेंट स्ट्रक्चर है, हम एस्टेब्लिश करेंगे। मैंने अभी चाइना का इतिहास नहीं पढ़ाया आपको, राइट। चाइना का इतिहास और चाइना का प्रेजेंट जो है वो हम समझेंगे धीरे धीरे, आएंगे चाइना के ऊपर भी हम सेशंस लेकर, ठीक है। सो अभी किसी भी तरह के स्टेटमेंट देना बोल्ड सही नहीं रहेगा, तो मैं अपने स्टेटमेंट को वापस लेता हूं, ठीक है। देखिए, सो एक बार फिर से पढ़ते हैं इस पॉइंट को। Karl Marx in his writings talks about the transitions to communism from capitalism, समझ गए ना, कैपिटलिज्म से कम्युनिज्म को एक ट्रांजिशन होगा, लेकिन उस ट्रांजिशन के दौरान but in the intermittent period of such transition also talks about dictatorship of the proletariat. Proletariat यानी कि जो सबाल्टर्न है, जो मजदूर है, जो लेबर है, उनकी डिक्टेटरशिप आए। That is the state apparatus should be controlled by majority proletariat and such control of coercive state apparatus, coercive यानी जो फोर्सफुली इंपोज करे इन सब आइडियोलॉजी को, could bring about a transition against determinant of the workers. Worker की जो बुरी हालत है उनके हालातों में तभी बदलाव आएगा। अब ये बातें कार्ल मार्क्स यूरोप में बैठ के बोल रहे थे, यूरोपियन वर्कर्स के लिए बोल रहे थे। ये बातें चाइना और रशिया ने एशिया में फॉलो कर ली, गलती हो गई उनसे। समझेंगे कि क्यों कार्ल मार्क्स की बातें केवल यूरोप पर जो है वो लागू हो सकती थी और यूरोप के बाहर उनको लागू किया गया, तो गड़बड़ बहुत बड़ी हुई है, बड़े लेवल पर गड़बड़े हुई हैं। ठीक है, तो समझेंगे इन चीज़ों को और कैसे भारत पर कम्युनिज्म जो है वो लागू है या नहीं है, कामयाब है भारत के लिए नहीं है, इन सब बहस में धीरे धीरे पढ़ेंगे। क्यों नहीं जा रहा हूं इस बहस में मैं? क्योंकि अभी मैं कम्युनिज्म टॉपिक नहीं लेकर आया हूं। मैं चाहता हूं पहले वो सेंस आपके अंदर डेवलप हो, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, पहले कैपिटलिज्म को हम डिटेल में समझेंगे, ठीक है, फिर हम सोशलिज्म कम्युनिज्म को समझेंगे, तब जाके हम उतरेंगे इस बहस में, तब जाके हम रशिया के इतिहास को भी, चाइना के इतिहास को भी समझेंगे, ठीक है, और, और फिर कोल्ड वॉर वगैरह ये सब हमें समझना बहुत आसान हो जाएगा, समझ रहे हैं। और भारत, तब हम हमें भारत की जो स्थिति है इंटरनेशनल अफेयर्स में वो भी हमारे लिए समझना बहुत आसान हो जाएगा, समझ रहे हैं। मैंने बोला ना, इतिहास से मैं बहुत सारे सब्जेक्ट्स की जड़ निकाल कर लाऊंगा, इतिहास से पॉलिटी की जड़ निकाल के दूंगा मैं आपको, इतिहास से इकोनॉमी की जड़ निकाल के दूंगा, आर्ट एंड कल्चर की जड़ निकाल के दूंगा इतिहास से। इनफैक्ट इतिहास में ही आर्ट एंड कल्चर का काफी बड़ा हिस्सा कवर कर दूंगा, ठीक है। अब आर्ट एंड कल्चर के ऊपर घबराओ मत, टॉपिक आएगा, टेंशन ना लो, ठीक है, लाऊंगा, और जब लाऊंगा तो बहुत मजा आएगा तुम्हें, डिटेल से बिल्कुल एंशिएंट से उठाऊंगा और सारा आर्ट एंड कल्चर का पूरा डेवलपमेंट सिखाऊंगा कैसे हुआ है, ठीक है। लेकिन अभी वर्ल्ड हिस्ट्री चल रहा है तो अभी इस पर फोकस कर लेते हैं, कुछ टाइम चल रहा है तो अभी देख लो, कर लो फोकस, वो आएगा, एंशिएंट उठाऊंगा मैं, और एक बार ऐसी एंशिएंट उठाऊंगा कि आप लोग जो है वो धन्य हो जाएंगे, ठीक है, बहुत मजा आएगा। खैर यहां पर हमें कार्ल मार्क्स की ये बात समझ आई। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, The year 1848 in which the Communist Manifesto, a pamphlet written by Karl Marx and Frederick Engels, was published. अब ये कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगल्स जो है वो उस समय के काफी बड़े पॉलिटिकल थिंकर्स हैं। किस समय के? नाइनटीन सेंचुरी एंड मिड नाइनटीन सेंचुरी के। इन दोनों के पास जो है वो इसी तरह का बैकग्राउंड है। मतलब mid nineteen centuries was the period when mainland Europe में जो है वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का पीक आया, बूम आया इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का धीरे धीरे, राइट। अब बूम आया, पीक नहीं, बूम आया इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का पीक जो है वो चल रहा है कहां पर? ब्रिटेन में, ठीक है। ब्रिटेन में नाइनटीन सेंचुरी से पहले यानी एटीन सेंचुरी में ही शुरू हो गई इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, क्योंकि वहां पर नेचुरली आई, धीरे धीरे बढ़ी किसमें? यूरोप में। और जब यूरोप में बढ़ी, देखिएगा ब्रिटेन में मजदूरों की बुरी हालत हुई ऑब्वियसली मैंने आपको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि क्यों मजदूरों की बुरी हालत हुई। वही सेम पैटर्न यूरोप में भी रहा, लेकिन यूरोप में पॉलिटिकल सिचुएशंस अलग थी। Britain was a constitutional monarchy before industrial revolution, लेकिन यूरोप में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने की वजह से कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज एस्टेब्लिश हुई। ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने की वजह से लोगों ने, जो मोनार्क्स हैं या जो भी पॉलिटिकल शक्ति है, उन्होंने नेशन बिल्डिंग के ऊपर जो है वो ध्यान दिया। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने पैसा कमा कर दिया लोगों को बहुत। तो पैसा आ गया तो उस पैसे को छुपा के रखने की बात आ गई, उसको संजो के रखना है। सो इसलिए अब नेशनल बाउंड्रीज होना जरूरी हो गया ताकि झगड़ा हो तो तगड़ा हो अब की बार, ठीक है। तो वर्ल्ड वॉर हमें देखने को मिला इसीलिए। तो खैर पहुंचेंगे वहां तक, लेकिन यहां पर कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो की बात कर लेते हैं, ठीक है। सो 1848 में कार्ल मार्क्स ने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो दे दिया। क्यों? क्योंकि 1848 तक वो, वो अच्छे से स्टडी कर चुके थे कि ब्रिटेन में और यूरोप में जो फैला है ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, इसकी वजह से जो मजदूरों की इतनी बुरी हालत है ना, तो ऐसा क्या किया जाए, ऐसी किस, क्योंकि इस समय देखिए जब मेनलैंड यूरोप में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का हिट आया ना, तो बहुत सारे पॉलिटिकल थिंकर्स और खासकर ये तीन सेक्ट्स, कौन-कौन से, कंजर्वेटिव्स, लिबरल्स और रेडिकल्स, ये तीनों आपस में उलझ रहे थे कि किस तरह की सरकारें होनी चाहिए, किस तरह की नेशंस होने चाहिए यूरोप में, ठीक है। और वो अलग-अलग तरह के नेशन बने और फिर वो आपस में लड़े वर्ल्ड वॉर, ठीक है। लेकिन, लेकिन उसी बीच कार्ल मार्क्स भी थे और उन्होंने अपनी थ्योरीज जो है वो दी with the, with the communist manifesto, जिसमें उन्होंने कम्युनिज्म को समझाया कि communism might be the solution for your problems. लेकिन इस सॉल्यूशन को अडॉप्ट कर लिया रशिया और चाइना ने, और जो ये कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो कार्ल मार्क्स ने दिया था ये यूरोप के लिए दिया था, समझ रहे हैं ना। यूरोपियन सोशल, कल्चरल और पॉलिटिकल हालातों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो दिया था, जो कि अडॉप्ट कर लिया गया। भारत में अडॉप्ट कर रहे हैं उसे, उसको चाइना और रशिया अडॉप्ट कर रहे हैं अपने अपने मोटिव्स के लिए। धीरे धीरे समझेंगे, वहां तक नहीं गए हैं अभी हम। अभी देखिए मैंने रशिया की तो बात करी नहीं ना बड़े तौर पर, लाऊंगा मैं रशिया पे सेशंस, चाइना पे कहां बड़े तौर पर बात करी हमने, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा, एक मॉडर्न इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री का एक टॉपिक मैंने बार बार बोला, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, ठीक है, rise of the left wing, ये एक टॉपिक है स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस का, ठीक है। वो नहीं उठाया मैंने अभी तक, क्यों नहीं उठाया? क्योंकि कम्युनि-, पहले मैं वर्ल्ड हिस्ट्री में आपको कम्युनिज्म और सोशलिज्म पढ़ाऊंगा, फिर आपको ले जाऊंगा मॉडर्न हिस्ट्री में इंडिया की, और फिर वो टॉपिक बताऊंगा, तब आपको समझ आएगा जवाहरलाल नेहरू, तब आपको समझ आएगा सुभाष चंद्र बोस, तब आपको समझ आएगा महात्मा गांधी, तब आपको समझ आएगा वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है। खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, The year 1848 in which the Communist Manifesto, a pamphlet written by Karl Marx and Frederick Engels, was published, was also the year for the worker movements all over Europe for establishment of democracy. ठीक है, अब यहाँ पर कम्युनिस्ट सरकार होनी चाहिए, डेमोक्रेटिक सरकार होनी चाहिए। कम्युनिज्म में भी डेमोक्रेटिक सरकार हो सकती है नहीं, आगे आने वाले सेशंस में डिस्कस करूँगा। ठीक है, these revolts were led by workers, they aimed at the overthrow of monarchy rule to force the rulers to grant democratic concessions to the people. Monarchical rule जो है वो हटना चाहिए। अभी यूरोप में क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज तो बहुत कम है, ब्रिटेन में है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, लेकिन एल्सवेयर जो है वो किंगडम्स हैं। कौन कौन सी किंगडम है? Kingdom of Portugal, kingdom of Spain, kingdom of France, kingdom of कौन सी, ये जो कन्फेडरेसी है जर्मन, ये सारे फ्यूडेटरीज हैं। कोई डच है, कोई ड्यूक है, ये समझ रहे हैं, कोई लॉर्ड है, कोई नाइट है, कोई बैरन वगैरह, ये सब है। उसके अलावा इटली के जो, इटली का यूनिफिकेशन नहीं हुआ, ठीक है, उस साइड प्रूशिया है, लुथियानिया है, ठीक है, लाटविया, ये सब, ये सारे देश हैं। तो किंगडम्स हैं, मोनार्कीज हैं, कुछ हद तक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज भी हैं। लेकिन देखिए धीरे धीरे यहाँ पर अब लेबर्स ने डिमांड करनी शुरू कर दी डेमोक्रेसी की। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी प्रॉमिस करती है क्या? रिप्रेजेंटेशन। डेमोक्रेसी क्या प्रॉमिस करती है? रिप्रेजेंटेशन टू द लेबर्स, और सोसाइटी के हर वर्ग के लिए रिप्रेजेंटेशन प्रॉमिस करती है कौन? डेमोक्रेसी। ठीक है, खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। The inspiration for such movement was not only drawn from the communist ideology but also from the ideas of Enlightenment movement which were against the divine status of king and advocated respect for the will of the people. देखिए कम्युनिज्म से तो आ ही रहा था कि ये जो राजतंत्र है, मोनार्की, ये खत्म होना चाहिए, लेकिन एनलाइटमेंट के आइडियाज भी तो चल ही रहे हैं ना इतने लंबे समय से, वो भी तो यही बोल रहे हैं ना कि रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, इंडिविजुअलिज्म लेकर आओ, और ये जो, अ, डिवाइन स्टेटस है किंग का ये खत्म करो। ठीक है, the workers believe that only a representative state could seriously address their problems, therefore they agitated against the monarchy and sought the establishment of a representative democracy. तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी एस्टेब्लिश किया जाना, मोनार्की को खत्म करना, ये भावनाएँ धीरे-धीरे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के साथ शुरू हुई। सो दैट मीन्स ये कि यूरोप में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने के बाद डेमोक्रेसी की डिमांड, कम्युनिज्म की डिमांड और धीरे-धीरे हमें सोशलिज्म की डिमांड भी आती हुई नजर आएगी। ठीक है, सो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन या उससे पहले यूरोप में जो नेशंस हैं वो किस किस तरह से थे? वो किंगडम्स थे, और वो किंगडम्स थे ज्योग्राफिकल रीजन के वजह से जो कल्चर डेवलप हुआ है उनके अराउंड डेवलप हुए थे। ठीक है, और पुराने किंगडम चले आ रहे हैं, ब्रिटेन, इंग्लैंड के किंगडम, फ्रैंकिया, जर्मन, जो होली रोमन एम्पायर था वही जर्मन भाषा ही बोलते थे, वही, वही जो है वो जर्मनी के रूप में बाद में डेवलप हुआ है। ठीक है, इटालियन भाषा बोलने वाले जो स्टेट्स हैं उनको जोड़कर इटली बना दिया गया।
तो कुछ ऐसे किंगडम्स हैं जो बहुत पुराने हैं और कुछ अब नए धीरे-धीरे डेवलप होंगे। आइए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। अगला आएगा role of absolute monarchies. Nation को बनाने में एब्सोल्यूट मोनार्कीज का क्या रोल है देखिएगा। When Napoleon invaded the rest of Europe, the monarchs of Europe invoked the idea of cultural nationalism to protect the territory against foreign invasion. जब नेपोलियन ने इन्वेजन शुरू किया, फ्रांस को एक्सपेंड करना शुरू किया, तो अन्य जितने भी राष्ट्र हैं, Napoleon after the, after the battle of Waterloo सभी राष्ट्रों में जो नेपोलियन का साथ दे रहे थे वो भी, उनमें भी ये भावना आई कि नहीं कल्चरली ना अपने आप को हम एक साथ जो है वो जोड़ लें। क्यों? क्योंकि नेपोलियन के जाने के बाद धीरे-धीरे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यूरोप में बूम पकड़ने लगा। तो कल्चर कल्चरली यानी कि भाषा के आधार पर राष्ट्र को जोड़ना जरूरी है। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से नया इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो आया उसके लिए एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी चाहिए, और जो भी किंगडम्स हैं, मोनार्कीज हैं, उनको एक ही बेसिक चीज़ समझ आई कि सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी केवल कॉमन लैंग्वेज के आधार पर हम बांट सकते हैं, तो कल्चर के आधार पर राष्ट्रों को बांटना या जोड़ना शुरू कर दो। इसीलिए वियना की कॉन्फ्रेंस में हमें जर्मन कॉन्फेडरेसी बनती हुई नजर आती है। ठीक है। Thus the monarchs used nationalism to consolidate their hold on power and 19th century Europe witnessed aggressive absolute monarchies. ठीक है, देखिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन बूम किया, इकोनॉमी बूम करी, तो अब हमें एब्सोल्यूट मोनार्कीज नजर आती हुई दिखी। क्यों? क्योंकि मोनार्क्स को अब यह समझ आने लगा कि ऐसा ना हो कि जो फ्रांस में हुआ है वैसा हमारे साथ भी हो, इसलिए अब हमें बहुत सख्त कंट्रोल जो है वो अपने राष्ट्र पर करना पड़ेगा। तो एब्सोल्यूट मोनार्कीज देखिए कहां कहां हमें देखने को मिली। Thus the monarchs use nationalism to consolidate their hold. अब nationalism क्या है? मैंने आपको बताया ना, कल्चरल आइडेंटिटी, ठीक है, कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस की जो भावनाएं हैं, इनका यूज किया, ठीक है, to consolidate their hold on power and nineteen century Europe witness aggressive absolute monarchies with focus on the extension of the territory and expansion of colonial empire. Colonial empire उन्हें बढ़ाना था। After the Napoleonic Wars, Europe waves of, uh, Napoleonic Wars, Europe, uh, waves of pro-democracy, pro-democracy revolutions, but monarchies were opposed to the democratic ideas of French Revolution and they used nationalism as a shield to defend and even extend their empire. देखिए इस स्टेटमेंट का मोटा-मोटा मतलब ये है कि after the fall of Napoleon, जो फ्रांस से जो डेमोक्रेसी की जो भावना आ रही थी वो अन्य राज्यों में ना फैल जाए, इसलिए जो मोनार्क्स हैं उन्होंने nationalism का यूज किया। मोनार्क्स ने nationalism का यूज किया, जो डेमोक्रेसी की भावना है उनके पास ना आ जाए। क्यों? क्योंकि अगर डेमोक्रेसी वहाँ आती है तो मोनार्क की शक्तियाँ खत्म हो जाएँगी, ठीक है। तो और उन्हें अपनी मोनार्की बचा के रखनी है, तो उन्होंने nationalism की भावना जगाई लोगों के अंदर कि तुम सब जर्मन बोलते हो एक साथ जुड़ जाओ, तुम सब जो है वो हंगेरियन बोलते हो एक साथ जुड़ जाओ, तुम सब लोग जो है वो बाल्टिक भाषाएँ बोलते हो एक साथ जुड़ जाओ, हम सब राष्ट्र हैं, हम सब इटालियन भाषा बोलते हैं, हम सब एक साथ जुड़ जाएँ और हम एक राजा के अंदर, एक जो है वो शासक के अंदर राज करें, तभी हमारा कुछ हो सकता है। अदरवाइज फ्रांस ने जो फैलाया अपना, कल को एक और नेपोलियन उठ के आ जाएगा। तो ये nationalism की भावना जगाई गई। लास्ट पॉइंट देखिएगा, war victories. Example, Bismarck consolidate his hold on Germany via Franco Prussian war of 1870 and admission of new colonies. Example, Italy entered colonial race in Africa for political benefits at home were used to maintain hold on power. So Bismarck और इटली, यानी कि unification of Germany and unification of Italy, ये दो बड़े राष्ट्र जैसे ही 1870 के आसपास बने, यहाँ से जो है वो क्लियर हो गया कि अब जो है वो नई बड़ी शक्तियाँ आ गई। तो देखिए, अगर कोई नए बड़े राज्य, अब आप ये कहेंगे कि 1815 की जो जर्मन कन्फेडरेसी बनाई गई, जर्मन देश क्यों नहीं बना दिया गया? क्योंकि एक अलग बड़ा देश बनेगा तो वो पॉलिटिकल इकोनॉमिक खतरा रहेगा बाकी देशों के लिए। तो जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कॉलोनियल शक्तियाँ हैं, ब्रिटेन, फ्रांस, स्पेन, पुर्तगाल, उनके लिए थ्रेट ना बन जाए Germany, Italy, Hungary, Hungary, Austria, Prussia जैसे देश, इसीलिए उनकी शक्ति को कंट्रोल में रखना जरूरी था। यही डिसाइड किया गया था वियना की कॉन्फ्रेंस में, ये वियना की कांग्रेस में, ठीक है। सो एब्सोल्यूट मोनार्की हमें आती हुई नजर आएगी जर्मनी में भी और इटली में भी, और जर्मनी और इटली दो नए खिलाड़ी नजर आएँगे हमें। और जर्मनी, इटली, टर्की, रशिया, अब देखिए यहाँ तक हमारे कौन-कौन से nation बन गए जो बिल्कुल पुराने नेशंस हैं। ब्रिटेन, फ्रांस, ये दो पुराने nation हैं। उसके अलावा नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, नीचे नीदरलैंड्स, उसके नीचे जर्मन कन्फेडरेसी, ठीक है, जो कि जर्मनी के रूप में उभरेगा। साइड में प्रूशिया, प्रूशिया के बाद रशिया, लेकिन पोलैंड और लुथियानिया भी है बीच में, ठीक है। नीचे हंगरी, उसके नीचे क्रोएशिया, स्लोवेनिया, स्लोवाकिया, नीचे ऑटोमन एम्पायर यानी कि टर्की, ठीक है। फिर इटली में वेनिस, पेपल, नेपल्स, सिचिली, ठीक है। नीचे फ्रांस है, फ्रांस के नीचे स्पेन और पोर्तुगल। तो ये सारी जो है वो बड़ी, और स्विट्जरलैंड है बीच में बैठा है।
बड़ी पॉलिटिकल शक्तियां हैं ये, ठीक है, nation के रूप में हमें उभरती हुई नजर आई हैं। कब तक, तो कहां तक पढ़ लिया हमने आज? आज हमने कवर किया है देखिए 1850 तक, ठीक है, 1870 तक। लेकिन 1870 का जो यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी है, यूनिफिकेशन ऑफ इटली है, अलग टॉपिक्स लेकर आऊंगा। तो कल का जो हमारा टॉपिक है, अगला ही जो टॉपिक है हमारा, यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी रहने वाला है। जर्मनी को यूनिफाई करते हैं जर्म, और तब फिर से ये चीजें समझाऊंगा nationalism की भावना। तो ये nationalism क्या है आपको समझ आया, nationalism किस किस तरह का हो सकता है हमें ये समझ आया, ठीक है। यूरोप में कौन कौन से पॉलिटिकल, किस किस तरह के पॉलिटिकल ग्रुप्स थे सोसाइटी में, हमें ये समझ आया। किसके क्या क्या एजेंडाज थे हमें ये समझ आया, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए आज हमारा पूरा का पूरा पूरा का पूरा सेशन था। I hope आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। अगर समझ आया आज का सेशन तो मुझे कमेंट में बताइएगा क्या चीज़ समझ आई, क्या चीज़ नहीं समझ आई। जो चीज़ समझ नहीं आ रही है मैं आपको आगे आने वाले सेशंस में समझाऊंगा। आर्ट एंड कल्चर के लिए परेशान मत होइए, आर्ट एंड कल्चर जरूर आएगा, एंशियंट हड़प्पा वगैरह सब लेकर आऊंगा। संयम के साथ जुड़े रहिए, भागे कहाँ चले जा रहे हैं आप। मैंने बोला ना समय तो लगाना पड़ेगा, समय आपको लगाना पड़ेगा, पिछले सेशंस देखने पड़ेंगे। मैं हर वो हर रोज बार बार बोलता हूं क्योंकि कोई ना कोई नया स्टूडेंट हर रोज आकर देखता ही होगा, उस नए स्टूडेंट के लिए बोलता हूं मैं। तो अगर आप नए स्टूडेंट हैं और अगर आप पहली बार मेरे सेशंस देख रहे हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि पिछले सेशंस ज़रूर देखिए। studyIQ के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। पिछले सेशंस को एक्सेस कीजिए, पिछली सारी वीडियोस आप देखेंगे मेरी, तभी आप आगे आने वाले सेशंस को या आज के सेशन को ठीक तरीके से समझ पाएंगे। सो वर्ल्ड हिस्ट्री के रेनेसांस, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, वो सारे टॉपिक्स पढ़िए, तब जाके आपको nation states कैसे बने और आगे यूनिफिकेशन, वर्ल्ड वॉर वगैरह जो कराऊंगा तभी समझ आएगा, ठीक है। So you make sure you watch all those sessions. The link for the playlist is also in the pinned comment right below this video. उसके अलावा अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखेंगे विशाल चौहान, प्लेलिस्ट आ जाएगी। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं प्लेलिस्ट कैसे एक्सेस करें, तो सीधा सिंपली सर्च बार पर मेरा नाम लिखिए विशाल चौहान, प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको, ठीक है। और उसके अलावा अगर आप studyIQ के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो वहां पर भी बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, बहुत सारे स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं और स्पेसिफिकली सीएससी के लिए स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है। Make sure you check that out, the link is right there in the description of this video, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ। इस सेशन का फीडबैक आप मुझे कमेंट के माध्यम से जरूर दीजिएगा। पिछली वीडियोस को देखकर उनमें भी आपको कमेंट के माध्यम से फीडबैक देना है। अगर वो दिख रही हो, कमेंट ना दिख रहे हो, लेकिन मुझे तो दिख रहे हैं ना, हम उसको, हमारी टीम उस फीडबैक को जो है वो रिसीव कर रही है और पूरा फीडबैक को इवेलुएट करा जा रहा है कि कहाँ पर आपको क्या चीज़ अच्छी लग रही है, क्या चीज़ नहीं बुरी लग रही। तो आपके जो भी फीडबैक है उसकी पूरी जो है उसको पूरा कंसीडर करते हुए मैं कोशिश कर रहा हूँ अपने सेशंस को डेवलप करने की, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ। मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care, have a nice day.